इस वीडियो के साथ हम चालू कर रहे हैं Tableau का एक प्रोजेक्ट सीरीज सेल्स इनसाइट के लिए। तो हम ऐसा एक Tableau में डैशबोर्ड बनाएंगे जिसमें एक कंपनी का सेल्स का डेटा है पर रीजन, पर प्रोडक्ट, पर कस्टमर। हम डिफरेंट बार चार्ट्स और रेवेन्यू ट्रेंड वगैरह बताएंगे। और ये प्रोजेक्ट करने से आपको ओवरऑल एक इंटरेक्टिव विजुअलाइजेशन या तो फिर जिसको डैशबोर्ड बोलते हैं वो हम Tableau में हम उसको प्रोड्यूस करेंगे। अब Tableau आपको सीखना है, अगर आपको data analysis का करियर बनाना है, आजकल डेटा एनालिस्ट जॉब की डिमांड बहुत बढ़ गई है, और अगर आपको उसका करियर बनाना है तो आइदर Tableau या तो फिर पावर बीआई या तो फिर साइसेंस, कोई भी एक बीआई टूल आपको आना ही चाहिए, ये तो मस्ट है। तो इसके लिए आपको ये प्रोजेक्ट बहुत हेल्प करेगा। इस, इस प्रोजेक्ट में बहुत सारे वीडियो हो गए जिसमें हम step by step data analysis बड़ी कंपनी में लोग कैसे करते हैं उसका हम देखेंगे। तो ये कोई आ, वो ऐसे रेगुलर Tableau आप ट्यूटोरियल देखते हो ना, ऐसा नहीं है। वो ट्यूटोरियल देखने से इतना इफेक्टिव लर्निंग नहीं होता है, लेकिन अब जब प्रोजेक्ट करते हो रियल लाइफ प्रोजेक्ट, तो आपको एक आइडिया आता है कि आप अगर कंपनी में जॉब करने जाओगे एज ए डेटा एनालिस्ट तो बड़ी कंपनी में क्या होता है। अब ये कॉरपोरेट अंडरस्टैंडिंग आपको जो मिलती है वो इस प्रोजेक्ट में मेरे को दो लोगों ने हेल्प की है। एक तो हेमानंद वाडीवेल जो डेटा एनालिस्ट मैनेजर है एक यूके की कंपनी में, उन्होंने ये सब सारा डेटा कलेक्ट किया, प्रेजेंटेशन वगैरह के साथ मेरे मेरी हेल्प की, तो thank you हेमानंद, वो मेरे अच्छे दोस्त है। Kasim Bhatti top rated Upwork freelancer है जो भी डेटा एनालिस्ट के प्रोजेक्ट करते हैं। ये दोनों बहुत ही एक्सपर्ट लोग हैं, उनको रियल लाइफ प्रोजेक्ट का बहुत सारा नॉलेज है, मेरे को भी है। हम तीनों ने मिलकर ये सीरीज़ बनाई है। तो आप आप देख सकते हो कि एक कॉर्पोरेट स्टाइल का आपको एक टच मिलेगा इस प्रोजेक्ट में। और इस प्रोजेक्ट के लिए कोई भी प्री रिक्विजिट नहीं है, आपको कोई Tableau वब्लू कुछ नहीं आना चाहिए, कोई भी बंदा इस प्रोजेक्ट को देख सकता है, को Tableau अंडरस्टैंड करना आ जाएगा ये प्रोजेक्ट से। अब हम problem statement को देखते हैं। तो एक कंपनी है एटलिक हार्डवेयर करके, वो कंपनी हार्डवेयर पेरिफेरल सेल करने का बिजनेस करती है। तो उसके बहुत सारे कस्टमर्स है, ये बड़ी कंपनी है, उसके कुछ कस्टमर्स है जिसका नाम है search store, Nomad stores, Excel stores, और इन सब जो क्लाइंट है उनको वो हार्डवेयर इक्विपमेंट सप्लाई करती है। इसका हेडक्वार्टर है दिल्ली इंडिया में और पूरे इंडिया में उसका बिजनेस है। तो उसकी रीजनल डिस्ट्रिक्ट ऑफिसेस है। अब भविन पटेल इस कंपनी के सेल्स डायरेक्टर है और भविन पटेल को अभी एक चैलेंज आ रही है कि कंपनी बहुत बड़ी है, कंपनी के सेल्स डिक्लाइन हो रहे हैं और उनको पता नहीं चल रहा है कि ऐसा हो क्यों रहा है। जब कंपनी You know छोटी होती है ना पंद्रह बीस लोगों की, तब तक मैनेज करना ईजी होता है, लेकिन जब बड़ी होने लगती है ना तो टॉप लेवल के लोगों को पता नहीं चलता, क्योंकि इतना सारा मैनेज करना हार्ड हो जाता है। ट्रेडिशनली लोग एक्सेल फाइल वगैरह का यूज़ करते थे, लेकिन वो एफिशिएंट नहीं है। आपके अगर हज़ार क्लाइंट है तो सारे क्लाइंट का एक्सेल में डेटा लाना, एक्सेल में एनालिसिस करना बहुत टीडियस होता है। तो भाविन पटेल को यही अभी प्रॉब्लम हो रही है कि वो डिस्ट्रिक्ट ऑफिसर्स को फ़ोन करते हैं सेल्स का हालत जानने के लिए, लेकिन मैनेजर लोगों की एक आदत होती है कि वो है ना रोज़ी पिक्चर पेंट करते हैं। मतलब अगर कुछ उनके पर्टिकुलर डिस्ट्रिक्ट में अगर सेल्स डिक्लाइन भी हो रहा है ना तो वो लोग बताएंगे नहीं अभी सब अच्छा चल रहा है। कई बार वो झूठ नहीं बोलेंगे, लेकिन वो शुगर कोटिंग करेंगे, you know तोड़ मरोड़ के ऐसी बात करेंगे ना, तो भाविन पटेल है उसको पता नहीं चल रहा है सेल्स डायरेक्टर को कि इंडिविजुअल रीजन में प्रॉब्लम कहाँ है, सेल्स डिक्लाइन क्यों हो रहे हैं, तो उनको बहुत तकलीफ हो रही है। और उनको फ्यूचर बिजनेस स्ट्रेटेजी भी डिसाइड करनी है, तो वो फ्यूचर बिजनेस स्ट्रेटेजी डिसाइड करने के लिए कौन से रीजन में डिस्काउंट देना है, कहाँ पे कॉस्ट कटिंग करना है, ये भी बहुत सारी दिक्कतें आ रही है। और जब भी वो डिस्ट्रिक्ट मैनेजर को बात करते हैं ना, वो सब उनको बड़ी बड़ी एक्सेल फाइल दे, दे देते हैं। अब एक्सेल फाइल इतनी सारी, उसको एनालाइज करना मतलब इट्स डिफिकल्ट, राइट? और एक्सेल वैसे भी बोरिंग होता है, इतने सारे नंबर्स को देखो क्या एनालिसिस करोगे आप। तो यही सारा अभी भाविन पटेल के लिए यही सारा हेडेक हो रहा है। तो एज ए सेल्स डायरेक्टर वो डिसाइड नहीं कर पा रहे कि बिजनेस में चल क्या रहा है और हमें करना क्या है। तो वो यही चाहते हैं कि भाई आप मेरे को यार इतनी सारी एक्सेल फाइल मत दो यार, मेरे को क्यों मतलब इतनी मतलब सेवेंटी एक्सेल फाइल आपने दे दी, सिक्सटी नाइन एक्सेल फाइल, और मेरे को बता रहे हो यार, मेरे को सिंपल इंसाइट दो भाई, मेरे भाई मेरे को सिंपल इंसाइट दो। तो उनका ये विश है कि एक आपने कहावत सुनी होगी, a picture is worth thousand words. आप डिस्क्राइब करते रहो, इसके बजाय कोई विजुअलाइजेशन अच्छा, मतलब एक इंटरेक्टिव, जैसे अभी मैं Tableau में दिखा रहा हूँ आपको, एक इंटरेक्टिव बड़ा सा बढ़िया वाला आप एक विजुअलाइजेशन दिखा दो, तो भाविन पटेल है ना, वो हर रोज़ अपने ऑफिस आएंगे और वो विजुअलाइजेशन पे ही उनको सारा आंसर मिल जाएगा कि भैया टॉप फाइव प्रोडक्ट्स कौन सी है, टॉप फाइव कस्टमर्स कौन से है, रीजन वाइज रेवेन्यू का ब्रेकडाउन क्या है, रेवेन्यू ट्रेंड कहाँ कैसा जा रहा है, राइट। तो ऐसा एक विजुअलाइजेशन होने से एक तो उनको किसी को कॉल नहीं करना पड़ेगा, आंसर्स इजीली मिल जाएंगे, और दूसरा ये कि ये सारा डेटा जो कंपनी का सॉफ्टवेयर है ना, उसके डेटाबेस के साथ प्लग इन रहता है। तो ये कोई मैनेजर आपको वर्बली बता नहीं रहा, ये रियल डेटा है। तो वो बोलते हैं ना कि data do not lie, data कभी झूठ नहीं बोलता। तो वो डेटा रियल आएगा और उनको रियल कॉन्क्रीट डिटेल आंसर मिलेंगे ये विजुअलाइजेशन होने से। तो इसलिए भाविन पटेल ने अब क्या किया है कि उन्होंने कुछ डेटा एनालिस्ट हायर करके ये विजुअलाइजेशन बोर्ड बनाना चालू किया। तो हम नेक्स्ट फ्यू वीडियोस में हम यही देखेंगे कि ये विजुअलाइजेशन बोर्ड कैसे बनाते हैं। मैं स्टेप बाय स्टेप आपको दिखाऊंगा कि Tableau में कैसे ये पूरा डैशबोर्ड जो अभी हमने प्रीव्यू बताया, हम पूरा स्टेप बाय स्टेप बनाएंगे। बहुत ही मज़ा आने वाला है। मैं बोलता हूँ आपको इतना मज़ा आएगा इस प्रोजेक्ट में और बहुत ही अच्छी अंडरस्टैंडिंग मिलेगी। हम MySQL database का यूज़ करेंगे तो आपको थोड़ा बहुत MySQL का भी आइडिया आ जाएगा। मैं क्या करूँगा, MySQL में क्वेरी रन करके थोड़ा एनालिसिस करूँगा, बाद में सेम चीज़ Tableau में करूँगा, तो आप कंपेयर भी कर सकते हो MySQL और Tableau को कि क्या डिफरेंस होता है इन दोनों में, ठीक है। लास्ट वीडियो में हमने problem statement देखा Tableau project series के लिए सेल्स इनसाइट की जो हम काम कर रहे हैं अभी। इस वीडियो में हम एम्स ग्रिड के बारे में बात करेंगे जो कि एक प्रोजेक्ट मैनेजमेंट टूल है और पूरा प्रोजेक्ट प्लान आउट कैसे होता है बड़ी कंपनी में उसके थोड़ा देख लेंगे। तो जब भविन पटेल जो सेल्स डायरेक्टर है उन्होंने ये आइडेंटिफाई कर दिया कि ये प्रॉब्लम है, उसके बाद में वो उसकी कंपनी के जो स्टेक होल्डर्स होते हैं जैसे कि डेटा एनालिस्ट टीम का जो हेड होगा या IT team होगी, उन सबको बुलाएंगे और प्रोजेक्ट प्लानिंग की बात करेंगे। तो वो ब्रेनस्टॉर्म करेंगे कि ये problem statement क्या है, राइट, उसको करना कैसा है और हमें एंड में एक्चुअली बनाना क्या है। तो एम्स ग्रिड में टोटल फोर कंपोनेंट होते हैं। पहला होता है पर्पस, कि भैया हमें एग्जैक्टली करना क्या है, क्या प्रॉब्लम है, कहाँ पे दिक्कत आ रही है। दूसरा होता है स्टेक होल्डर्स, कि ये प्रोजेक्ट में कौन कौन सी पार्टीज इन्वॉल्व होगी। तो जैसे अपने प्रोजेक्ट में sales director, marketing team, IT की टीम और डेटा एनालिस्ट लोगों की जो टीम है, ये सारे लोग इन्वॉल्व हो गए। थर्ड कंपोनेंट होता है एंड रिजल्ट क्या आना चाहिए, राइट, कि हम ये सब काम करते हैं ठीक है, लेकिन हमें एंड रिजल्ट चाहिए क्या। तो इसमें हमारा एंड रिजल्ट है एक वर्किंग फंक्शनिंग Tableau dashboard जो सेल्स डायरेक्टर की सारी क्वेरी को आंसर कर सके और इनसाइट प्रोड्यूस कर सके। और चौथा कंपोनेंट होता है सक्सेस क्राइटेरिया, कि एक बार ये प्रोजेक्ट कर तो दिया लेकिन ये प्रोजेक्ट सक्सेसफुल हुआ कि नहीं। आरओआई एक टर्म आता है, पता है कि रिटर्न ऑन इन्वेस्टमेंट। हमने इस प्रोजेक्ट में चलो पचास लाख इतने रुपए चलो स्पेंड कर दिए, तो एक्चुअल में उससे हमें फ़ायदा हुआ कि नहीं। तो वो सक्सेस क्राइटेरिया डिफाइन करने का एक मैट्रिक होता है एम्स ग्रिड में। उसमें हम बोलते हैं कि भैया ये प्रोजेक्ट करने के बाद हमारा जो कॉस्ट है वो लेस से टेन परसेंट रिड्यूस होना चाहिए, ऑपरेशन कॉस्ट। या तो फिर सेल्स एनालिस्ट जो है वो बहुत सारी एक्सेल फाइल को मैन्युअली मर्ज वगैरह करते थे उनको, तो उनका twenty percent of business operation time save होना चाहिए। या तो फिर सिंपल मैट्रिक ये हो सकता है कि अपने सेल्स में भैया next year five percent ten percent increase होना चाहिए। तो यही सारी चीज़ें हम जो फोर्थ पैरामीटर सक्सेस क्राइटेरिया है उसमें डिफाइन करते हैं। तो ये एम्स ग्रिड का ये लोग सब एक मीटिंग रूम में बैठ के ब्रेनस्टॉर्मिंग करके रिकॉर्ड कर देंगे कि ये ये पर्पस है, ये स्टेक होल्डर्स है, ये एंड रिजल्ट है और ये हमारा सक्सेस क्राइटेरिया है। उसके बाद में प्रोजेक्ट स्टार्ट होता है। अब एम्स ग्रिड के लिए एक मैं वीडियो की लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में दूंगा, उसमें बहुत अच्छे तरीके से समझाया गया है डिटेल में। वैसे तो मैंने बता दिया, लेकिन अगर थोड़ा डिटेल में आपको देखना है तो देख लीजिए। और जब आप डेटा एनालिस्ट की जॉब लेने जाओगे तो सिर्फ टेक्निकल चीज़ें इंपॉर्टेंट नहीं होती है, soft skills, project management, AIMS grid का नॉलेज होना, ये सब इंपॉर्टेंट होता है। तो इसीलिए आपको ये वीडियो देखना चाहिए तो आपको आइडिया आए। अब हम थोड़ा इसको फैंसी अप करने के लिए मैं जो जो टीम्स है उसके थोड़े नाम ले लेता हूँ। तो एक तो टीम हो गई आईटी। तो आईटी टीम का पर्पस क्या होता है कि एटलिक हार्डवेयर बड़ी कंपनी है, इतनी सारी ऑफिस है, तो उनके पास कुछ तो सॉफ्टवेयर होगा। उन्होंने सौ कंप्यूटर लोगों को बेच दिए तो वो सौ कंप्यूटर उनके वो सॉफ्टवेयर में रिकॉर्ड हो गए, उससे उससे वो इनवॉइस प्रिंट होगा वगैरह, राइट। तो ये जो सॉफ्टवेयर जो डेवलप करती है वो टीम को ही हम आईटी टीम बोलते हैं। तो समझ लो कि एटलिक हार्डवेयर में एक आईटी टीम है जो ये सॉफ्टवेयर डेवलपमेंट ये सब करती है, उस टीम को हम बोलेंगे फाल्कॉन्स। तो ये फाल्कॉन टीम का काम है मेन स्ट्रीम जो सॉफ्टवेयर है उसको डेवलप करना, और ये जो सेल्स मैनेजमेंट टीम है ना उसके पीछे माई SQL डेटाबेस है। तो सारे जो ट्रांजेक्शन्स होते हैं, जिस जिसको कंप्यूटर बेचे, माउस कीबोर्ड बेचे, सबके इनवॉइस नंबर्स, डेटा, क्लाइंट नाम, सब कुछ ये माई SQL डेटाबेस में स्टोर है। हमारी जो डेटा एनालिस्ट टीम है उसको हम बोलेंगे डेटा मास्टर। तो डेटा मास्टर जो टीम है उसका काम है कि माई SQL डेटाबेस में से डेटा लाना और उसको एनालाइज करना। अब आप एनालिसिस करने के लिए एक्सेल में एनालिसिस कर सकते हो, या तो फिर सीधे माई SQL में SQL क्वेरी रन करके भी एनालिसिस कर सकते हो। लेकिन बीआई टूल करने से, और, और हम देखेंगे कि बीआई टूल करने से आपको बहुत ही बड़े एडवांटेज होते हैं। तो इसीलिए डेटा मास्टर टीम है वो माई SQL के साथ Tableau को हुकअप करेगी और जो भी डैशबोर्ड बनाना है वो बनाएंगी। तो अब ये फाल्कॉन्स और डेटा एनालिसिस वाली जो टीम है ना, उन्होंने ये सारी डिस्कशन कर ली और हमारे प्रोजेक्ट में हम ये अप्रोच फॉलो करेंगे जिसमें डेटा एनालिस्ट की टीम सीधे माई SQL को हुकअप करेगी। अब जो बड़ी कंपनीज होती है, बड़े प्रोजेक्ट होते हैं, अपना प्रोजेक्ट छोटा है लेकिन बड़े प्रोजेक्ट में ये लोग एक और कंपोनेंट बीच में डालते हैं, राइट। तो सेल्स मैनेजमेंट सिस्टम का माई SQL डेटाबेस तो हो गया। अब एक ETL प्रोसेस होती है जिसको बोलते हैं एक्सट्रैक्ट ट्रांसफॉर्म लोड। उसका यूज़ करके वो माई SQL में डेटा पुल करके डेटा वेयरहाउस में डालते हैं।
अब data warehouse, Informatica, actually ETL जो टूल है ना, वो ETL टूल के लिए इंफॉर्मेटिका, अपाचे नाइफाई, टैलेंट ऐसे, या तो फिर पाइथन पांडास यूज़ कर लो, लोग अलग-अलग टूल्स यूज़ करते हैं। और डेटा वेयरहाउस के डेटाबेस के लिए टेरा डेटा है, अमेजन रेड शिफ्ट है, ये सारे डेटाबेस यूज़ होते हैं। अब आपको क्वेश्चन होगा कि MySQL में से सीधा क्यों क्वेरी नहीं करते? तो MySQL जो सिस्टम है ना, वो क्रिटिकल सिस्टम है, राइट। सेल्स वाला बंदा गया, सेल्स करके आया, उसको वो सिस्टम में डालना है, तो वो सिस्टम अप एंड रनिंग होनी चाहिए। इसीलिए उसको बोलते हैं OLTP, online transaction processing system. अब अगर हम उस पर data analysis करने बैठ जाए तो ऐसा हो सकता है कि अपनी क्वेरी की वजह से डेटाबेस धीरा पड़ जाए MySQL, you know, और MySQL database down हो जाए, तो उससे अपना main stream business operation affect नहीं होना चाहिए। Data analysis जो प्रोसेस है ना, वो काइंड ऑफ सेकेंडरी होती है, अपना मेन जो धंधा चल रहा है ना उसमें इफेक्ट नहीं आनी चाहिए। इसीलिए हम ये MySQL में से सारा डेटा कॉपी करके एक दूसरी जगह पे रखते हैं। और जब डेटा डेटा वेयरहाउस में आ जाता है तो उसके ऊपर बाद में जो हमारी डेटा, डेटा मास्टर्स की टीम है वो आ, उस पर क्वेरी रन करती है। अपने पावर BI या फिर Tableau को डेटा वेयरहाउस के साथ हुक करके वो सारी क्वेरी रन करेंगे। डेटा वेयरहाउस MySQL में भी हो सकता है, ज़रूरी नहीं है आपको टेरा डेटा करना है, ठीक है। तो आपने डिफरेंट रोल देखे, एक तो IT का रोल है सॉफ्टवेयर इंजीनियर जो मेन सॉफ्टवेयर डेवलपर है, दूसरा डेटा एनालिस्ट का रोल देखा, और ये तीसरा रोल जो है जो लोग डेटा वेयरहाउस बनाते हैं उसको बोलते हैं डेटा इंजीनियर्स। तो हमारे केस में उनको हमने फैंसी नाम दिया है डेटा माइनर्स। तो ये डेटा माइनर्स जो है उनकी टीम का नाम है, लेकिन रोल जो है ना वो डेटा इंजीनियर। तो अगर आपको कोई कभी कंफ्यूजन हो कि डेटा इंजीनियर का काम क्या है, तो डेटा इंजीनियर का काम है एक डेटाबेस का इंफ्रास्ट्रक्चर क्रिएट करना जिसके ऊपर डेटा साइंटिस्ट और डेटा एनालिस्ट अपना एनालिसिस कर सके। तो ये ETL प्रोसेस लिखना, डेटा वेयरहाउस को मैनेज करना, ये सब डेटा इंजीनियर का काम होता है। तो बड़ी कंपनी में ओवरऑल ये आर्किटेक्चर होता है। हमारा प्रोजेक्ट छोटा है इसलिए हमने सिंपल आर्किटेक्चर रखा है। MySQL जो OLTP database है उस पर ही हम सीधी अपने Tableau को हुकअप करके अपना विजुअलाइजेशन डैशबोर्ड बना देंगे। लास्ट वीडियो में हमने एम्स ग्रिड और डेटा Discovery के बारे में डिस्कशन की थी। इस वीडियो में हम MySQL database है जो कि फाल्कॉन्स टीम यूज़ करने वाली है। फाल्कॉन्स टीम जो है वो IT की टीम है और वो उन लोगों ने जो सेल्स मैनेजमेंट सिस्टम बनाया है ना, उसमें MySQL database का यूज़ किया है। उसको हम हमारे जो डेटा एनालिस्ट है वो यूज़ करेंगे अपने डेटा एनालिसिस के लिए। तो वो डेटाबेस जो है वो उसका स्ट्रक्चर हम इस वीडियो में देखेंगे और हम सिंपल SQL क्वेरी रन करके थोड़ा बहुत प्राइमरी डेटा एनालिसिस करेंगे।
आप अगर डेटा एनालिस्ट का करियर टारगेट कर रहे हो तो SQL आनी ही चाहिए, इट इज़ अ मस्ट। तो इस वीडियो में हम SQL के थोड़े फंडामेंटल्स कवर करेंगे, थोड़ी बहुत queries, inner join, select query, where clause, ये सब कवर करेंगे। और आपको कोई प्री रिक्विजिट की ज़रूरत नहीं है, आपको कोई प्रायर नॉलेज नहीं होना चाहिए। आप इस वीडियो को फॉलो करके थोड़ी SQL की अंडरस्टैंडिंग डेवलप कर सकते हो। और जो डेटाबेस है उसका डंप मैंने मेरे गिटहब पेज पे दिया हुआ है, तो उस गिटहब पेज पे जाके हम MySQL को पहले इंस्टॉल करेंगे, सब डाउनलोड करेंगे और सिंपल एनालिसिस करेंगे। तो शुरू करते हैं। सबसे पहले तो हम इंस्टॉल करेंगे MySQL को अपने कंप्यूटर पे। आप कंप्यूटर ये ऐसा लिख दो डाउनलोड MySQL Windows, तो ये लिंक आ जाएगी। उस लिंक पे आप जाओ और ये वाली फाइल है ना, उसको डाउनलोड करके इसको इंस्टॉल कर दो। डिफ़ॉल्ट ऑप्शन रखो, नेक्स्ट नेक्स्ट करोगे तो इजीली इंस्टॉल हो जाएगा। आपको दिक्कत आती है तो यूट्यूब में एक अच्छा सा वीडियो है जो आपको बताएगा कैसे इंस्टॉल करना है। इस वीडियो की लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन में दी है। तो ये बहुत ईजीली इंस्टॉल हो जाना चाहिए। इंस्टॉल होने के बाद आप MySQL वर्कबेंच रन करोगे। ये जो है ना SQL का एक UI है, ओके। और इस UI में हम सबसे पहले एक कनेक्शन क्लिक करेंगे। तो यहाँ पे प्लस आइकन पे क्लिक करो और कनेक्शन का कोई भी नाम रख दो। चलो मैंने रख दिया डेव सेल्स इनसाइट्स और सेल्स इनसाइट्स, और यहाँ पे टेस्ट कनेक्शन करो। पासवर्ड पूछे तो रूट रूट, मेरा डिफ़ॉल्ट पासवर्ड रूट रखा है, यूज़र नेम भी रूट है। तो ये ओके करो तो ये हो गया। बाद में ये क्लिक करोगे तो ये यहाँ पे आ, कनेक्शन हमारा खुल गया। अब जो हमारे प्रोजेक्ट का डेटा है वो मैंने मेरे गिटहब पेज पे रखा है, जिसकी लिंक मुझे नीचे वीडियो डिस्क्रिप्शन में दी है। और इस पेज में SQL इंस्टॉल करने का वीडियो का भी लिंक है। और ये जो db dump dot SQL है ये आपका डेटाबेस है। इसमें सारे टेबल सब कुछ है, एक ही फाइल है जिसमें जिप करके सारा डेटा डाल दिया है। तो आप इसको ऐसा करो, क्लोन कर दो यहाँ से, ओके। ये आपको गिट थोड़ी बहुत आनी चाहिए, अगर नहीं आती है ना तो आप यूट्यूब में जाके codebasics गिट ट्यूटोरियल लिखो तो ट्यूटोरियल आ, आ, आ जाएंगे। गिट का नॉलेज होना बहुत ही ज़रूरी है, प्रोग्रामर हो, डेटा एनालिस्ट हो, वो तो आनी चाहिए। अगर आपको क्लोन नहीं करना है तो आप डाउनलोड जिप करके एक्सट्रैक्ट कर दो, तो इवेंचुअली आपके कंप्यूटर पे ये फाइल आ जानी चाहिए। देखो मैं दिखाता हूँ, db underscore dump dot S Q L, और इस फाइल को हम MySQL में अब मैं इंपोर्ट करूँगा। तो यहाँ पे आप जाओगे सर्वर डेटा इंपोर्ट, और सर्वर डेटा इंपोर्ट में ये क्लिक करो, import from self contain file, मतलब एक सिंगल जो फाइल है ना उसमें से सारा डेटा इंपोर्ट करो। अब ये पाथ मैंने ये दे दिया और फाइल का नाम है db dump underscore SQL। इसको स्टार्ट इंपोर्ट करो तो सारा डेटा यहाँ पे डाल देगा और यहाँ पे जब रिफ्रेश क्लिक करोगे तो ये सेल्स डेटाबेस आ गया। ये है अपना डेटाबेस, ये अभी हमने इंपोर्ट किया और आपको ये पांच टेबल दिखेंगे उसके अंदर, ठीक है। अब हम टेबल में वन बाय वन जाके देखते हैं कि एक्चुअली टेबल का स्कीमा क्या है। कस्टमर के बाजू में ये जो तीन आइकॉन दिखते हैं ना, थर्ड आइकॉन क्लिक करो तो थोड़े बहुत जो कस्टमर के रिकॉर्ड है वो दिखा देगा यहाँ पे। तो हम जब ये क्लिक किया तो उसने ये सैंपल क्वेरी रन की, select star from sales dot customer. तो ये क्वेरी होती है, आपको सारे रिकॉर्ड कोई टेबल्स में से सिलेक्ट करने हो तो ये क्वेरी रन करते हो। अगर आपको SQL का थोड़ा बहुत नॉलेज चाहिए तो खान एकेडमी का एक बहुत ही अच्छा कोर्स है, तो आप गूगल में खान एकेडमी SQL लिखोगे तो ये कोर्स आ जाएगा। इसकी लिंक भी मैंने वीडियो डिस्क्रिप्शन में डाली है। तो इसमें ये जो फर्स्ट सेक्शन है ना, इतना उतना आप देख लो तो SQL की थोड़ी अंडरस्टैंडिंग आ जाएंगी। अगर आप ज़्यादा सारे वीडियो कर डालते हैं तो बहुत अच्छा है, ये बहुत ही सही कोर्स है, फ्री है, कोई पैसा नहीं देने। तो SQL बहुत इंपॉर्टेंट होता है डेटा एनालिस्ट लोगों के लिए, तो आप ये ज़रूर कोर्स करिए। अगर आपके पास टाइम नहीं है तो मैं थोड़ी बहुत अंडरस्टैंडिंग आपको यहाँ पे दे दूंगा। अब यहाँ पे देखो, एक कस्टमर जो टेबल है उसमें तीन कॉलम है, कस्टमर कोड, उसका नाम और कस्टमर टाइम। तो एटलिक हार्डवेयर जिन जिन कस्टमर को डेटा सप्लाई करती है ना उनका ये तो, तो सर स्टोर, नोमेड स्टोर, ये सारे एटलिक के क्लाइंट है। और कस्टमर टाइप है brick and mortar, e commerce etcetera. अब अगर, अगर बड़ा टेबल है, सारे अगर रिकॉर्ड नहीं दिख रहे तो एक दूसरी क्वेरी मैं आपको दिखाता हूं कि select distinct customer type from sales dot customer. तो ये डिस्टिंक्ट, इसको सिलेक्ट करके कंट्रोल एंटर करोगे ना तो वो एग्जीक्यूट कर देगा क्वेरी। देखो मैं दिखाता हूँ, इसको किया तो कंट्रोल एंटर ये दिया दिखा, इसको किया कंट्रोल एंटर तो ये दिखा। तो दो टाइप के स्टोर है, ब्रिक एंड मोर्टार और e commerce. Brick and mortar मतलब जिसकी फिजिकल लोकेशन हो, और ई कॉमर्स मतलब ऑनलाइन जो बेचता हो ऐसा। यहाँ पे मेरे को हर बार सेल्स लिखना पड़ रहा है। देखो मैं सिर्फ कस्टमर लिखूं तो ये वर्क नहीं होता है, तो इसीलिए क्योंकि मेरे पास बहुत सारे डेटाबेस है अलग-अलग, और मैं अगर इसको राइट क्लिक करके सेट एज डिफ़ॉल्ट स्कीमा करूँगा ना तो ये क्वेरी रन हो जाएँगी। तो इसका फ़ायदा ये है कि हर बार आपको ये सेल्स सेल्स लिखना नहीं पड़ेगा। देखो हो गया, ओके। अब देखते हैं मार्केट्स टेबल। मार्केट्स टेबल में भी मार्केट का कोड है, नाम है और जोन है। अब मेरे को देखना है कि जोन में कौन कौन से जोन है, तो अगेन हम वो डिस्टिंक्ट वाली क्वेरी करते हैं, select distinct zone from markets. देखा ये तीन जोन आ गए हमारे। बाय द वे मैं जो ये सारी क्वेरी रन कर रहा हूँ वो सब मैंने जो अपना गिटहब पेज है जिसकी लिंक नीचे वीडियो डिस्क्रिप्शन में है उसमें ये सारी क्वेरी दी है, तो आप ये सारी क्वेरी आप वहाँ पे रन करके देख सकते हो। ओके, तो मैं यहाँ पे अभी देख देख के ये सारी स्टेप बाय स्टेप आपको क्वेरी मैं दिखाने जा रहा हूँ। ओके, अब हम देखते हैं अपने प्रोडक्ट्स पेज को। तो देखो प्रोडक्ट का जो टेबल है वो तो सिंपल है, प्रोडक्ट कोड है और प्रोडक्ट टाइप है। ओके, प्रोडक्ट टाइप में भी मेरे को देखना है कि डिस्टिंक्ट कौन सी है, तो मैं select distinct product type from products, तो ओन ब्रांड और डिस्ट्रीब्यूशन ऐसी दो प्रोडक्ट्स हैं। ओके, हम ट्रांजैक्शन टेबल को देखते हैं। देखो ट्रांजैक्शन टेबल में तो बहुत सारे अभी कॉलम्स आ गए, तो हम इसमें से अगेन कुछ एनालिसिस कर देते हैं, बेसिक एनालिसिस। पहले तो मेरे को पता चलना है कि कितने ट्रांजैक्शन है टोटल, तो इसके लिए कमांड होता है सिलेक्ट काउंट स्टार। तो इससे सारे ट्रांजैक्शन जो रिकॉर्ड है उसका सम करके दिखा देगा कि भैया कितने हैं total. One lakh fifty thousand two eighty one records है टोटल। ओके, चलो ठीक है। अब मेरे को देखना है कि यूएसडी करेंसी के ट्रांजैक्शन कितने हैं और आईएनआर के कितने हैं। तो पहले तो मैं ये देखता हूँ कि करेंसी है कितनी। हो सकता है कोई कंपनी का बिजनेस चार पांच कंट्री में हो तो अलग-अलग पांच करेंसी हो सकती है। तो इसीलिए एटलिक हार्डवेयर का बिजनेस कहाँ है ये देखने के लिए मैंने बोला select distinct currency from, control space करोगे ना वो टेबल का नाम ऑटो कंप्लीट कर देता है। अब देखो यूएसडी एक है, दो आईएनआर है, तो ये दो आईएनआर क्यों है ये देखते हैं। हमने डिस्टिंक्ट किया ना तो भी ये सेम दिख रहा है, इसका मतलब कि ये सेम नहीं है। तो मैं राइट क्लिक करता हूँ और बोलता हूँ कॉपी रो विथ नेम्स।
तो ये I N R आ गया और यहाँ पे राइट क्लिक करता हूँ, कॉपी रो विथ नेम्स। ये देखो स्लैश आर, तो इसमें एक आ, ये कैरेज रिटर्न का एक्स्ट्रा कैरेक्टर है। ये डेटा एंट्री की मिस्टेक हो सकती है, रियल लाइफ में ऐसे सारे सिनारियो हो गए तो उसकी वजह से ये एक्स्ट्रा आपको करेंसी दिख रही है और इसका हैंडलिंग हम बाद में करेंगे। ओके, अब मैं सीधा फिर से जाता हूँ मार्केट्स में। मार्केट्स में मैंने देखा चेन्नई का कोड है मार्क ज़ीरो ज़ीरो वन। तो अब चेन्नई के ट्रांजैक्शन कितने हैं वो मेरे को देखने हैं, तो कैसे देखेंगे? तो देखो ट्रांजैक्शन जो टेबल है, पहले तो मैं ये सब निकाल देता हूँ। ओके, तो जो ट्रांजैक्शन टेबल है उसमें मार्केट कोड है। ओके, मार्केट कोड ज़ीरो ज़ीरो वन मतलब चेन्नई। तो मेरे को सारे ऐसे ट्रांजैक्शंस जिसका मार्केट कोड ये है वो डालना है। तो इसके लिए सिंपल क्वेरी है where select star from this where market code is equal to mark zero zero one. तो देखा सारे ट्रांजैक्शन आ गए यहाँ पे। तो ये सारे चेन्नई में हुए हुए ट्रांजैक्शंस है। अब मेरे को ये चेन्नई में टोटल बिजनेस कितना हुआ ये अगर जानना है तो मैं ये कर सकता हूँ कि select sum of transactions dot sales amount from this where market code is that. So इतने रुपए का टोटल बिजनेस हुआ है। तो आप ऑलरेडी देख सकते हो कि SQL का यूज करके हम ऑलरेडी अभी डेटा एनालिसिस कर रहे हैं, तो बिजनेस इंसाइट लानी होना तो SQL क्वेरी का यूज करके आप वो बिजनेस इंसाइट ऑलरेडी जनरेट कर सकते हो। आपको ये देखना है कि कौन से कौन से डिस्टिंक्ट प्रोडक्ट बिचे बिके चेन्नई में। तो हम ये again distinct select distinct, okay select distinct product code from transactions where market code is same mark zero zero one. तो चेन्नई में टोटल इतने प्रोडक्ट बिके। ओके, ये सारे डिस्टिंक्ट प्रोडक्ट दिखाता है। अब मेरे को ये भी देखना है कि चलो यूएसडी करेंसी जो हमारे ट्रांजैक्शन थे, राइट, देखो सिलेक्ट स्टार फ्रॉम ट्रांजैक्शंस हम ये करते हैं तो पता है यूएसडी कुछ दिखाता। तो अब मेरे को ये देखना है कि where currency is equal to USD, मतलब यूएसडी करेंसी कौन कौन सा है ट्रांजैक्शन में है। तो हमें दो ट्रांजैक्शन लिखे। अब ये मार्केट ज़ीरो ज़ीरो फोर क्या है?
मार्केट ज़ीरो ज़ीरो फोर है दिल्ली, मतलब ये थोड़ा मिस्टेक से हुआ होगा, एक्चुअली मैं न्यूयॉर्क एक्सपेक्ट कर रहा था लेकिन डेटा एरर है। ओके, तो ये सारे यूएसडी के ट्रांजैक्शन दिख, दिख गए यहाँ पे। अब हम डेट टेबल को देखते हैं। तो डेट टेबल में क्या है, तो पहले तो चलो ट्रांजैक्शन, तो हमने देखा ट्रांजैक्शन टेबल जो है ना उसमें एक ऑर्डर डेट है, देखो ऐसी year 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 M M D D इस फॉर्मेट में। और मेरे को ये जानना है कि भैया 2020 में कितने सारे ट्रांजैक्शन हुए। ओके, तो मैं ऑर्डर डेट को लेके उसके पहले चार कंपोनेंट को निक-, पहला कंपोनेंट को निकाल के मैं फाइंड कर सकता हूँ, लेकिन हमारे पास डेट टेबल है तो डेट टेबल को देखते हैं उसमें क्या है। देखो डेट टेबल में जो भी डेट है हमारी उसके साथ ईयर भी है कि अगर देखो ये डेट है तो तुम्हारा ईयर ये है। ओके, तो ईयर और डेट का मैपिंग इसमें बहुत अच्छा है। तो ये कुछ चीज़ है जो हमें यूज़फुल हो सकती है। और ये जो डेट है ट्रांजैक्शन की वो एग्जैक्ट डेट है, जबकि ये सी वाई डेट है ना वो calendar kind of monthly date है। तो अगर जनवरी के सारे ट्रांजैक्शन हो गए ना डेट में तो उसकी सी वाई डेट होगी जनवरी फर्स्ट। मंथ का नाम तो ऑब्वियस है और date Y Y M M M मतलब ये अलग फॉर्मेट में। तो ये डेट टेबल काफ़ी इंपॉर्टेंट है। तो हम इसका यूज़ करके हम डेट और ट्रांजैक्शन के टेबल को ज्वाइन करवाएंगे अब, और हम ये दिखाएंगे कि टोटल कितना हुआ। तो पहले तो हम ऐसा करते हैं कि एक एक्स्ट्रा कॉलम यहाँ डाल देते हैं जिसमें सिर्फ ईयर आ जाए। तो हम ये करेंगे कि select transactions dot star and date dot star, मतलब हम ट्रांजैक्शन और डेट जो है उन दोनों का ज्वाइन कर रहे हैं। अब आपको इनर ज्वाइन ज्वाइन कैसे करना है ये सब है ना आप खान एकेडमी कोर्स में मिल जाएगा, लेकिन मैं सिंपल एग्जांपल दे रहा हूँ कि हम ये डेट 2017 11 20 जो है उसको इस डेट के साथ ज्वाइन करके ये वाला ईयर पुल करने की कोशिश कर रहे हैं। तो क्वेरी ये होगी कि select transaction dot star date dot star from transaction inner join, inner join date होगा ऑन, मतलब हम इन दोनों टेबल को ज्वाइन कर रहे हैं कौन सी वाली कॉलम पे, तो कॉलम होगी transactions dot order date is equal to date dot date. देखो डेट मतलब टेबल का नाम डेट है और उसमें जो कॉलम है उसका नाम भी डेट है, इसलिए डेट डॉट डेट।
तो ये करने से है ना दोनों टेबल ज्वाइन हो गए अभी ये डेट वाली कॉलम पे, और हमको सारे टेबल दिख रहे हैं। अब जो डेट वाला टेबल है उसमें हमें आम, ये सब चीज़ें चाहिए नहीं, हमें तो सिर्फ आ, डेट डॉट, अगर आप ये बोलो डेट डॉट ईयर तो भी चल जाएगा, राइट। तो देखा हमें ईयर चाहिए था तो ईयर आ गया। अब इस कॉलम के बेसिस पे हम 2020 में कितने ट्रांजैक्शन हुए वो हम इजीली निकाल सकते हैं। तो हम बोल सकते हैं कि where date dot year is equal to 2020। तो ये सारे 2020 के ट्रांजैक्शन मुझे दिखा दिए। ओके, अब हमें अब हमें ये सारे ट्रांजैक्शन का अगर टोटल डालना है तो वो टोटल तो इजी है। हम बोलते हैं कि sum of transaction dot sales amount, transaction जो सेल्स अमाउंट है उसका मुझे चाहिए सम। ओके, तो 2020 में टोटल इतना बिजनेस हुआ भैया अपना, देखा। अगर 2018 में करना है, 2019 में करना है, तो ये टेबल में से सारा बिजनेस आ जाएगा। देखो 2018 में इतना हुआ। अब हमें 2020 में सिर्फ जनवरी का बिजनेस दिखाना है। ओके, तो जनवरी का कैसे दिखाएंगे, तो पहले मैं है ना वापस चला जाता हूँ, ये कर देता हूँ, सारी कॉलम दिखा दो, चलो। ओके, अब ये 2020 के सारे ट्रांजैक्शन हो गए, उसमें से सिर्फ जनवरी के डालना है। तो जनवरी के लिए मंथ अंडरस्कोर नेम है, तो हम वेयर क्लोज में ये बोल सकते हैं date dot year 2020 and date dot month year is equal to January. भैया आप तो एकदम एक्सपर्ट हो गए हैं, बाकी रॉकिंग। कहाँ एक्सपर्ट यार, एरर आ गई, ये देखो क्या लफड़ा हो गया। चलो, unknown column date dot month underscore year, month underscore year थोड़े ना होता है भाई, नाम गलत बोल दिया, मंथ डॉट नेम होता है। देख लिया, सारे अभी ट्रांजैक्शन दिख रहे हैं। ये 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 देखो अभी सिर्फ जनवरी के ट्रांजैक्शन दिख रहे हैं। तो अब मेरे को सम करना है ट्रांजैक्शंस डॉट सेल्स अमाउंट। देखा, तो ये आ गया जनवरी के आपका जो, एक मिनट इसको निकाल देता हूँ, आपका जनवरी मंथ का टोटल कितना धंधा हुआ। एक्चुअली ये सम तो चाहिए भैया, जनवरी का इतना हुआ। अगर फिर मार्च का देखना है तो मार्च का ये इतना हुआ। तो ये क्वेरी रन करके आप डिफरेंट एनालिटिक्स इसमें ला सकते हो। और मेरे को लाना है कि भाई 2020 में चेन्नई में कितना बिजनेस हुआ। तो देखो ये, ये करने से क्या होगा, ये करने से सारा 2020 का आ जाएगा। अब मेरे को चेन्नई का भी लाना है तो मैं ये कर सकता हूँ, date dot year is this and transactions dot market code is equal to Chennai का मार्केट कोड हमें ये पता ही है। देखो ये आ गया पूरा चेन्नई का बिजनेस। अगर आपको लखनऊ का बिजनेस देखना है तो मार्क 008 होता है, तो आप मार्क 008 करोगे तो एटलिक हार्डवेयर ने लखनऊ में अभी तक कितना बिजनेस हुआ, तो इतने रुपए का बिजनेस क्या है ये आ जाएगा। ठीक है, तो SQL analysis के लिए इस वीडियो में इतना ही है। हम नेक्स्ट वीडियो में Tableau इंस्टॉल करके उसको इस डेटाबेस के साथ हुक करेंगे और हम सिंपल डेटा क्लीनिंग और ETL प्रोसेस क्या होती है वो Tableau में हम देखेंगे। तो नेक्स्ट वीडियो से हम Tableau चालू करने, करने वाले हैं। लास्ट सेशन में हमने SQL में एनालिसिस किया, इस सेशन में हम Tableau इंस्टॉल करके उसमें ETL प्रोसेस करेंगे। ETL मतलब एक्सट्रैक्ट ट्रांसफॉर्म लोड, या तो फिर जिसको डेटा क्लीनिंग भी बोलते हैं, वो इस वीडियो में हम करेंगे। सबसे पहले Tableau डाउनलोड कर देते हैं। गूगल में डाउनलोड Tableau लिखिए, यहाँ पे ये लिंक आ जाएगी। आपको Tableau डेस्कटॉप डाउनलोड करना है। Tableau की वैसे बहुत सारी प्रोडक्ट्स है, सर्वर, ऑनलाइन वगैरह। सर्वर बैकएंड के लिए है, ऑनलाइन अगर किसी को डैशबोर्ड व्यू करना है सिर्फ व्यूइंग पर्पस के लिए, आप डेटा एनालिस्ट हो, आपने बना दिया, अब आपके स्टेक होल्डर को देखना है इसलिए है। तो जो डैशबोर्ड बनाते हैं वो दो ही प्रोडक्ट में बना सकते हैं, एक तो डेस्कटॉप और एक पब्लिक। लेकिन पब्लिक है ना वो फ्री वर्जन है, लेकिन बहुत रिस्ट्रिक्टेड वर्जन है, जबकि डेस्कटॉप में सारे फीचर है लेकिन उसका ट्रायल होता है। अब मैंने 14 डेज़ का ट्रायल डाउनलोड किया है। अगर आप स्टूडेंट हो तो आपके स्टूडेंट ईमेल से अगर आप इसको रीएक्टिवेट कर सकते हो बिना फ़ी पे किए हुए। तो बेसिकली अगर आप स्टूडेंट हो तो आपके लिए फ्री है, अगर आप स्टूडेंट नहीं हो तो इसकी प्राइस बहुत ज़्यादा है। आई थिंक हम अफोर्ड नहीं कर सकते, इतनी ज़्यादा है, सेवेंटी डॉलर पर मंथ। लेकिन अभी तो आप ट्रायल डाउनलोड कर दीजिए और वो डाउनलोड करने के बाद मैं उसको ओपन कर देता हूँ। तो देखो मैंने ये Tableau यहाँ से ओपन कर दिया, ओके। और Tableau पब्लिक भी है, मैं पब्लिक दिखाता हूँ क्या डिफरेंस है। तो Tableau में जब आप ओपन करते हो तो ऐसी स्क्रीन आती है और यहाँ पे मैं तो पहले बोलूँगा लेट्स सी, यहाँ पे एक्चुअली आप डायरेक्टली है ना एस माई SQL के साथ कनेक्ट कर सकते हो। देखो तो Tableau डेस्कटॉप में आप फाइल के साथ कनेक्ट कर सकते हो या तो फिर डेटाबेस के साथ। हमारा जो सेल्स का डेटाबेस जो हमने देखा ना, ये माई SQL वाला, हम उसके साथ अभी कनेक्ट करेंगे। तो क्लिक कीजिए माई SQL पे। आपके डेटाबेस का नाम है, कौन सा नाम है डेटाबेस का नाम, सेल्स अंडरस्कोर इनसाइट्स, नहीं एक्चुअली सेल्स नाम है डेटाबेस का, और password user name root root है। साइन इन कीजिए तो सारे टेबल उसने यहाँ पे पुल कर दिए। ये देख रहे हैं आप सारे टेबल्स, आप क्लिक करोगे ना तो सारा डेटा जो SQL में था वो यहाँ पे वो ला देगा। देखिए जो भी डेटा यहाँ पे SQL में है। तो अभी हुआ क्या, हमने Tableau को अपने SQL माई SQL जो डेटाबेस है उसके साथ कनेक्ट कर दिया। अब जो Tableau पब्लिक है उसमें आप डेटाबेस के साथ कनेक्ट नहीं कर सकते हो। देखो मैंने Tableau पब्लिक यहाँ पे ओपन कर दिया है, अभी वो आएगा तो आपको ये रियलाइज होगा कि इसके अंदर सिर्फ आप फाइल के साथ कनेक्ट कर रहे हो। तो अगर आपका डेटा एनालिसिस सिर्फ फाइल या जेसन ऑब्जेक्ट्स पे है तो आप ज़रूर Tableau पब्लिक कीजिए, वो फ्री है। ओके, अभी तो हम Tableau डेस्कटॉप यूज़ करते हैं। अब इसको है ना, हमें सबसे पहले करना होगा हमारा डेटा मॉडल का क्रिएशन। हमारा डेटा मॉडल मतलब मैं आपको दिखाता हूँ। देखो ये कस्टमर टेबल को यहाँ पे ड्रैग एंड ड्रॉप कर दीजिए तो ये कस्टमर टेबल यहाँ पे आ गया, सारे ये सब रोज वगैरह आ गए। आपको यहाँ पे एक ऑप्शन भी दिख सकता है कि आपको लाइव चाहिए या फिर अपडेट या तो फिर एक्सट्रैक्ट। देखो लाइव या एक्सट्रैक्ट, ये देखा एक्सट्रैक्ट, तो मैं बोलता हूँ नहीं लाइव। लाइव मतलब डेटाबेस में कुछ अपडेट होगा तो यहाँ पे अपडेट हो जाएगा। कुछ कुछ लोग ऐसा करते हैं कि यू नो पीरियोडिकली अपडेट करते हैं, हमेशा वो लाइव कनेक्शन ओपन नहीं रखते, लेकिन हम अभी लाइव कनेक्शन रख रहे हैं। ओके, अब हम क्या करेंगे कि जो ट्रांजैक्शंस है या तो फिर एक, एक बार एक करके हम सारे आ, जो टेबल्स है यहाँ पे ड्रैग एंड ड्रॉप करेंगे। मैंने यहाँ पे कस्टमर ये कर दिया ना, मैं इसको रिमूव कर देता हूँ क्योंकि मेरे को ये रियलाइज़ हुआ कि अगर स्टार स्कीमा पर्सपेक्टिव से सोचे तो ट्रांजैक्शन है ना वो हमारा फैक्ट टेबल है। अब स्टार स्कीमा है क्या, तो हम थोड़ा गूगल कर देते हैं, गूगल बाबा को सब पता है। तो स्टार स्कीमा करोगे तो देखो विकीपीडिया पे आ गया ये मस्त आर्टिकल।
या तो फिर अगर आपको इमेजेस चाहिए ना, देखो चलो मैं ऐसा करता हूँ, ये वाली इमेज कर देता हूँ ओपन। स्टार स्कीमा में एक फैक्ट टेबल होता है, जैसे अपना ट्रांजैक्शन टेबल है ना वो फैक्ट टेबल होगा, और बाकी के डायमेंशन टेबल होते हैं। तो अपना कस्टमर, मार्केट, ये सब डायमेंशन टेबल है। तो अपनी स्टार स्कीमा ही है। तो हम पहले ट्रांजैक्शन टेबल को ड्रैग एंड ड्रॉप करते हैं यहाँ पे, और बाद में एक एक करके इन टेबल्स को कनेक्ट करते हैं इसके साथ। देखो तो ऐसा तुम कनेक्ट करोगे ना तो ये बताएगा कि आपको कनेक्ट कैसे करना है। अब Tableau बहुत अच्छा सॉफ्टवेयर है, उसने ऑटोमेटिकली डिटेक्ट कर दिया कि ट्रांजैक्शन में जो कस्टमर कोड है और कस्टमर टेबल में कस्टमर कोड है वो कनेक्टेड है। ओके, ये आपको है ना थोड़ा फॉरेन की जैसा लगा लग रहा होगा। अगर आपने रिलेशनल डेटाबेस पढ़े तो फॉरेन की होती है जिसमें आप दो टेबल को कनेक्ट करते हो, लेकिन इसको Tableau की भाषा में बोलते हैं रिलेशनशिप। और आप ये आर्टिकल पढ़िए, how do relationship differ from joins. तो ये काइंड ऑफ जॉइन जैसा कर रहे हैं, लेकिन आप जॉइन से थोड़ा डिफरेंट है। तो ये इसको बोलते हैं रिलेशनशिप। दो टेबल के बीच में रिलेशनशिप क्या है। ओके, तो ये रिलेशनशिप का यूज करके हमने आ, इसको यहाँ पे अपडेट कर दिया। अब हम डेट को भी कर देते हैं। देखो ट्रांजैक्शन में जो ऑर्डर डेट है और डेट में जो डेट है वो दोनों रिलेटेड है। कैसे? देखिए ये ट्रांजैक्शन टेबल है अपना, ओके, तो इस ट्रांजैक्शन टेबल में ऑर्डर डेट इस फॉर्मेट में है, वो एग्जैक्ट डेट है, ईयर मंथ डेट। और डेट टेबल में जो डेट है वो एक्चुअल डेट है। देखो सी वाई डेट है ना तो वो मंथली डेट है, जैसे जनवरी के सारे के लिए वो जनवरी फर्स्ट होगा, तो ये रियल डेट है। इसीलिए डेट टेबल में जो डेट कॉलम है वो और ट्रांजैक्शन टेबल में ऑर्डर डेट कॉलम है वो रिलेट करते हैं एक दूसरे के साथ। तो आपने यहाँ पे ये सिलेक्ट किया, यहाँ पे ये सिलेक्ट किया और इसको क्लोज कर दो, तो ये रिलेशनशिप सेटअप हो गया। तो हम ये रिलेशनशिप सेटअप करके एक्चुअली एक डेटा मॉडल यहाँ पे क्रिएट कर रहे हैं। सेम प्रोसेस हम रिपीट करते हैं मार्केट्स के साथ, तो मार्केट को भी ऐसा रिलेशनशिप में डाल देते हैं। Select matching fields to create a relationship. तो हमारा मार्केट कोड यहाँ और यहाँ पे मार्केट कोड, ये दोनों रिलेशनशिप में है। और प्रोडक्ट्स, प्रोडक्ट्स में प्रोडक्ट कोड होगा ऑब्वियसली। देखा प्रोडक्ट कोड और प्रोडक्ट।
तो अब हमारा डेटा मॉडल क्रिएट हो गया है, या तो फिर हम इसको स्टार स्कीमा भी बोलते हैं, वो स्टार स्कीमा क्रिएट हो गई। देखा, ये हमारा फैक्ट टेबल है और ये सारे डायमेंशन है जो यहाँ पे आपने पिक्चर में देखा था ना, सेम ही यही पिक्चर ही है वो। तो हमारी ये स्टार स्कीमा क्रिएट हो गई। अब हम थोड़ा डेटा क्लीनिंग कर लेते हैं। तो सबसे पहले मैं इस पर क्लिक करता हूँ और थोड़ा डेटा को एक्सप्लोर कर देते हैं कि डेटा में क्लीनिंग की ज़रूरत क्या है एग्जैक्टली। तो सबसे पहले यहाँ पे मैं शॉर्टिंग करके देखता हूँ तो मेरे को थोड़ी सेल्स की अमाउंट माइनस और ज़ीरो वगैरह मिलती है। अब ये तो रॉन्ग है, आपके सेल्स की अमाउंट माइनस कैसे हो सकती है? ज़ीरो में आप किसी को मुफ्त में चीज़ दे सकते हो, लेकिन अभी एटलिक हार्डवेयर इतनी बड़ी कंपनी है, मुफ्त में चीज़ें क्यों देगी? तो मैं अज्यूम कर रहा हूँ कि ये सारे इनवैलिड रिकॉर्ड हैं। रियल लाइफ में ऐसा होता है कि एरर की वजह से, बग्स की वजह से, या तो फिर मैनुअल डेटा एंट्री की वजह से बहुत सारे टाइम इनवैलिड रिकॉर्ड डेटाबेस में होते हैं और ये डेटा एनालिस्ट की जॉब है कि ये सारे रिकॉर्ड क्लीन करे। तो इसी को तो बोलते हैं डेटा क्लीनिंग। तो हम ये सारे रिकॉर्ड क्लीन कर देंगे, मतलब निकाल देंगे यहाँ से। तो देखो, हम माई टेबल में से नहीं निकालेंगे, वहाँ पे तो जो है वो है, लेकिन हम Tableau में इसको फिल्टर कर देंगे। तो इसके लिए हमें एडिट डेटा सोर्स फिल्टर में जाना होगा यहाँ पे, और यहाँ पे बोलना होगा ऐड, ओके, कौन सा सेल्स अमाउंट। ओके, अब सेल्स अमाउंट में हमें एटलीस्ट एटलीस्ट मैं बोल रहा हूँ कि एटलीस्ट वन वैल्यू तो चाहिए, ठीक है। अगर या तो फिर आप 0.5 कर सकते हो। मैं सिंप्लिसिटी बोल रहा हूँ कि एटलीस्ट एक रुपये का तो ट्रांजेक्शन होना चाहिए, जीरो है तो भी वो इनवैलिड है। एट मोस्ट भी कर सकते हो अगर अपर लिमिट है, रेंज ऑफ वैल्यू भी कर सकते हो। आपको पता है कि आपकी प्रोडक्ट की प्राइस जैसे एक और एक लाख के बीच में है तो आप ये कर सकते हो। मैं यहाँ पे एक का यूज़ करूँगा और जब ओके किया तो सारा फिल्टर हो गया। देखा Tableau में कितना ईजी है, वो वैल्यू अभी यहाँ से चली गई। हमारा जो मार्केट टेबल है उसमें हमने एक चीज़ नोटिस की थी कि इसमें ये न्यूयॉर्क और पेरिस नाम के भी दो मार्केट्स है जिसके कोड 97 और 999 है। लेकिन अब एटलिक हार्डवेयर का बिजनेस इंडिया में ही है, तो ये कोड अगेन इनवैलिड कोई तो रॉन्ग डेटा एंट्री की वजह से हुआ है। तो हम देखते हैं कि 97 और 999 के कुछ ट्रांजेक्शन है, अगर है तो उसको फिल्टर करना पड़ेगा। तो यहाँ पे मैं डेटा में जाके edit data source filter, add new और मार्केट कोड। देखो मार्केट कोड में ये सारे दिख रहे हैं, तो हमें 097 और ऑल को निकाल दो, नन कर दो, 097 और 999 जो है उन दोनों को हमें निकालना है, राइट। तो हम ऑल क्लिक करेंगे और उसके बाद में इनको अनसिलेक्ट करेंगे। तो इससे क्या होगा कि अगर वो रिकॉर्ड है बाय चांस तो यहाँ से निकल जाएंगे। देखो यहाँ पे अभी वो दिख नहीं रहे, ओके, बहुत सारे रिकॉर्ड्स हैं तो उसमें अभी वो दिख नहीं रहे, तो ये फिल्टर हो गए। तो आप डेटा सोर्स फिल्टर में जाके सारे फिल्टर यहाँ पे चेक कर सकते हो। हमने ये भी देखा कि कुछ ट्रांजैक्शन यूएसडी में है। अब एटली की ऑफिस नहीं है न्यूयॉर्क वगैरह में, लेकिन लोकल कोई ट्रांजैक्शन किया होगा जिसमें पर्सन ने पे किया होगा यूएसडी में। यू नो इंडिया में भी लोग कई जगह पे अपनी डॉलर करेंसी कोई एनआरआई ने विजिट किया होगा और उसने यूएसडी में पे किया, तो ठीक है यूएसडी आ गया यहाँ पे। हमें एनालिसिस के लिए इसको रुपीस में कन्वर्ट करना पड़ेगा, क्योंकि बाकी की सारी रुपीस देखो आईएनआर मतलब इंडियन रुपीस, तो इंडियन रुपीस में कन्वर्ट करेंगे इसको ताकि जब सेल्स अमाउंट हम टोटल करें तो you know apple to apple comparison होना चाहिए ना। हम 500 में ये तो ऐड नहीं कर सकते डिफरेंट करेंसी में, तो इसलिए हम न्यू कॉलम क्रिएट करेंगे, उसको बोलेंगे नॉर्मलाइज्ड अमाउंट, और वो इसमें से होगा, राइट। तो सेल्स के अमाउंट में से मैं यहाँ पे देखो ये एरो पे क्लिक कीजिए, create calculated field, calculated field का नाम है नॉर्मलाइज्ड अमाउंट, ओके। अब normalise amount is equal to sales है, लेकिन यहाँ पे इफ कंडीशन आएगी कि इफ करेंसी, तो कॉलम जो है वो ऐसे स्क्वायर ब्रैकेट में रखते हो, if currency is equal to USD then, okay, then क्या, वेल, अभी देखो मैं गूगल कर देता हूँ यूएसडी टू आईएनआर। अभी यूएसडी टू आईएनआर चल रहा है 73.59, तो मैं इंटू 73.59 या तो फिर 74, जो भी रेट है आप लिख लीजिए, अदरवाइज सेल्स अमाउंट, मतलब अगर यूएसडी में करेंसी है तो सेल्स अमाउंट को लेके 74 से मल्टीप्लाई कीजिए, नहीं है तो सेल्स अमाउंट जो ही है वही रखिए और एंड लिखना पड़ता है। तो ये करने से वो उसने नई कॉलम क्रिएट कर दी और देखो आप इसको उसने कन्वर्ट कर दिया इंडियन रुपीस में। तो अब हम जो डैशबोर्ड बनाएंगे उसमें ये नॉर्मलाइज्ड अमाउंट का यूज कर, देखा ये 500 कन्वर्ट हो गया इंडियन रुपीस में ये दोनों, और जो आईएनआर है वो तो वही का वही रहा।
लास्ट वीडियो में हमने Tableau के अंदर डेटा क्लीनिंग किया। इस वीडियो के अंदर हम फुल फ्लेज डैशबोर्ड बनाएंगे। तो ये डैशबोर्ड है ना कुछ ऐसा दिखेगा जिसमें रेवेन्यू क्वांटिटी के नंबर हो गए, बाद में आप बाय मार्केट रेवेन्यू को ब्रेक डाउन करोगे। देखो दिल्ली में 520 मिलियन है, तो जब आप क्लिक करते हो तो पूरा ग्राफ उसके हिसाब से वो फिल्टर हो जाता है। आपको अगर 2018 के रेवेन्यू देखने हैं तो आप यहाँ पे क्लिक करोगे तो पूरा ग्राफ रिफ्रेश हो जाएगा। तो 2018 के रेवेन्यू है 414, आपको 2020 के देखने हैं तो देखो। तो ऐसा डैशबोर्ड हम सेल्स डायरेक्टर को बना के देंगे तो वो हर रोज़ आके अपना you know जो भी जैसे 2020 के अगस्त का रेवेन्यू या मई का रेवेन्यू देखना है तो वो देख सकता है। तो ये इंटरेक्टिव डैशबोर्ड हम इस वाले वीडियो में बनाएंगे। अब Tableau के अंदर जो नीचे यहाँ पे ऑप्शंस है वहाँ पे एक डेटा सोर्स होता है जिसमें हमने पूरा डेटा क्लीनिंग, करेंसी नॉर्मलाइजेशन वगैरह किया। दूसरा होता है शीट, तो आप ये आइकॉन क्लिक करोगे तो देखो आप शीट बना सकते हो नहीं। और तीसरा एक ऑप्शन होता है डैशबोर्ड, तो यहाँ पे हमारा अल्टीमेट डैशबोर्ड आएगा। तो हम पहले क्या करेंगे कि अलग-अलग शीट बनाएंगे। शीट मतलब एक यूआई विजेट जैसा होता है, एक विजेट कंपोनेंट, और हर एक कंपोनेंट के लिए अलग शीट बनाएंगे और वो सब कंपोनेंट को हम ये डैशबोर्ड के अंदर जोड़ देंगे। तो हम है ना डैशबोर्ड अभी क्रिएट कर देते हैं। देखो डैशबोर्ड ये है, शीट वन ये है, राइट। अब हमें जो बनाना है सबसे पहले तो देखो ये फाइनल हमारा यहाँ पे मैं पुल करके दिखाता हूँ, फाइनल ये हमारा ऐसा दिखेगा, ठीक है। तो सबसे पहले मैं इसको बनाता हूँ कि भैया टोटल रेवेन्यू कैसे दिखे। तो यहाँ पे मैं बोलूँगा रेवेन्यू, और यहाँ पे हम ऐसा करते हैं, ये जो नॉर्मलाइज अमाउंट है ना उसको ड्रैग एंड ड्रॉप यहाँ पे कर देते हैं। देखो यहाँ पे ड्रैग एंड ड्रॉप करो तो यहाँ पे एज ए रोज आ जाएगा, तुम्हारे रेवेन्यूज एज ए रो दिख रहे हैं। अगर तुम इसको यहाँ पे करोगे तो ये कॉलम दिखेंगे। तो अगर कई बार लोगों को ये विजुअलाइजेशन करना है तो ये कर सकते हो। आपको ये चेंज करना है ना तो ये आइकॉन पे प्रेस करने से ये रो और कॉलम के बीच में टॉगल करेगा। अब हमें कोई बार चार्ट वगैरह नहीं चाहिए, हमें चाहिए फाइनल एक रेवेन्यू का एक नंबर, टोटल सम। तो इसके लिए है ना आप यहाँ पे क्लिक करके इसको रिमूव कर दीजिए और नॉर्मलाइज अमाउंट को हम यहाँ पे ये टेक्स्ट है ना, टेक्स्ट पे ड्रॉप कीजिए। तो ये करने से रेवेन्यू टेबल में, अपने ट्रांजैक्शन टेबल में जितने रेवेन्यू है वो सबके नॉर्मलाइज अमाउंट का सम करके यहाँ पे दिखा देगा। ओके, तो ये हो गया आपका सम। अब इसको डबल क्लिक करके आपको you know text को चेंज कर सकते हो, तो बोलेंगे कि भाई ये टोटल रेवेन्यू है, यहाँ पे सेंटर अलाइन कर दिया, उसको थोड़ा बोल्ड कर दिया और कलर भी थोड़ा कर देते हैं, मतलब थोड़ा फैंसी तो दिखना चाहिए भैया अपना डैशबोर्ड। ठीक है, ये तुम्हारा टाइटल हो गया। अब इसको फॉर्मेट करना है तो आप फॉर्मेट में जाओ, इसका भी थोड़ा फॉन्ट वॉन्ट हम बना बढ़ा देते हैं। इसको है ना हम ऐसा करते हैं, लेफ्ट अलाइन ही रखते हैं, और इसका ये फॉन्ट मैंने तो बढ़ा दिया। अब मैं ऐसा करता हूँ, ये टाइटल को निकाल ही देता हूँ, तो मैं बोलता हूँ हाइड टाइटल, और ये जो है इसको मॉडिफाई करने के लिए आप यहाँ पे भी क्लिक कर सकते हो और आप बोल सकते हो फॉर्मेट। ठीक है, फॉर्मेट बोल सकते हो, या तो फिर यहाँ पे टेक्स्ट पे क्लिक कीजिए और जो सम है ये फॉर्मूला होता है, तो इसका फॉन्ट थोड़ा बढ़ा दिया, चलो इसका कलर हमने ये कर दिया। तो ये करने से देखो ये यहाँ पे ये चेंज हो जाता है, लेकिन हमें ऊपर लिखना है टोटल रेवेन्यू, तो मैं ये करूँगा यहाँ पे लिख दूंगा टोटल रेवेन्यू। ठीक है, थोड़ा कलर ये वाला डालते थे, चलो वेरी गुड। तो अब ये तो काम अपना हो गया, इसको थोड़ा बड़ा कर देते हैं, हाँ यहाँ पे उसको बड़ा कर देते हैं। ये टेक्स्ट में फिर से वो मैंने ऊपर कर दिया ना तो उसमें निकल गया था, तो टोटल रेवेन्यू। और अगर आपको थोड़ा इंडेंटेशन वगैरह का इश्यू है तो देखो ये सेंट्रल लाइन है, ये भी सेंट्रल लाइन है, ओके। और यहाँ पे आप ये हॉरिजॉन्टल ऐसा करोगे तो ये सेंटर में अलाइन हो जाए। तो ठीक है, देखो टोटल रेवेन्यू का नंबर तो आ गया है, लेकिन ये नंबर बहुत बड़ा है, मेरे को मिलियन बिलियन ऐसा करना है। तो आप अगेन यहाँ पे राइट क्लिक करके फॉर्मेट कर सकते हो, या तो फिर यहाँ पे क्लिक करके जब फॉर्मेट करोगे तो ये आ जाएगा। यहाँ पे नंबर्स में जाके आप पहले तो नंबर्स में जाके क्या करना है, लेट्स सी, मिलियंस कर दो यहाँ पे, और ये डॉलर में नहीं है, ये रुपीज़ में है, तो आप आईएनआर करना हो तो आईएनआर कर सकते हो, लेकिन मैं कुछ भी नहीं रख रहा, you know. तो कौन सी करेंसी है उसके हिसाब से आप कस्टमाइज कर सकते हो। करेंसी देखो स्टैंडर्ड भी होगी यहाँ पे, आप कोई भी अलग-अलग, आ, उसमें कर सकते हो।
तो मैं यहाँ पे कस्टम में जाके मिलियंस कर दूंगा और ये ऑटोमेटिक और ये निकालो, ठीक है। तो ये अपना मिलियंस में आ गया। तो ये देखा, ये बहुत ही ईजी था, आपने ये एक शीट क्रिएट कर दी। अब सिमिलर वे में हम दूसरी शीट क्रिएट करेंगे यहाँ पे, जिसको बोलेंगे सेल्स क्वांटिटी, सेल्स क्वांटिटी और जस्ट द क्वांटिटी। अभी आप एक्सरसाइज अपने आप से कीजिए, ये बहुत ईजी है, राइट। हमने नॉर्मलाइज, बाय द वे हमने नॉर्मलाइज अमाउंट क्यों यूज़ किया, क्योंकि हम सेल्स अमाउंट यूज़ नहीं करते, उसमें USD INR different different currency है, इसलिए नॉर्मलाइज अमाउंट इसलिए किया क्योंकि सारी करेंसी सेम ही है आईएनआर। अब क्वांटिटी भी सेम है, सेल्स क्वांटिटी को ड्रैग एंड ड्रॉप सेल्स में यहाँ पे टैक्स पे करो, ये टाइटल को हाइड कर दो, इसको टैक्स में जाओ, यहाँ पे क्लिक करो और यहाँ पे बोलो, पहले तो फॉन्ट, यार मेरे को ना मेरी आंखें बहुत कमज़ोर है तो मेरे को तो फॉन्ट बड़े चाहिए, तो हमने 18 यूज़ कर दिए और बोल दिया सेल्स क्वांटिटी, और फॉन्ट और भी बड़े करता हूँ, चलो 20 फॉन्ट कर देता हूँ। कलर वलर आपको जो भी पसंद आए, you know अलग अलग लोगों की अलग अलग चॉइसेस होती है। और ये देखो 2431 नंबर थोड़ा राइट अलाइन है, उसको सेंटर में करने के लिए यहाँ पे जाके इसको क्लिक करना पड़ेगा। तो अपना ये काम भी हो गया। तो सेल्स क्वांटिटी को अगर मिलियन विलियन में करना है तो कर सकते हो, मैंने तो उसको ऐसे ही रखा है, ठीक है। तो ये दोनों विजिट हमारे क्रिएट हो गए। अब तीसरा मेरे को क्रिएट करना है कुछ ऐसा कि मैं रेवेन्यू बाय मार्केट देख सकूँ कि दिल्ली में इतने ज़्यादा रेवेन्यू है, इसमें इतने हैं, राइट। तो ये सब करने के लिए अगेन नई शीट बना दो, उसको बोल दो revenue by markets, revenue by markets. मैं ये डैशबोर्ड को डिलीट कर देता हूँ, अभी ज़रूरत नहीं है, हम लास्ट में क्रिएट करेंगे। और रेवेन्यू बाय मार्केट में होता ये है कि देखो कोई भी ऐसा चार्ट होता ना इस टाइप का, उसके दो डायमेंशन होते हैं। वाई एक्सिस पे है आपका मार्केट, एक्स एक्सिस पे है आपका सेल्स अमाउंट, ओके। तो यहाँ पे Tableau, उसको Tableau इसलिए बोलते हैं क्योंकि ये टेबल टाइप स्ट्रक्चर है जिसमें कॉलम और रो होती है। तो आप जो मार्केट कोड है या तो फिर मार्केट का नाम है, यहाँ पे मार्केट के नाम को जैसे कॉलम में डाल देते हैं और नॉर्मलाइज सेल्स अमाउंट को यहाँ पे डाल देते हैं। इससे हुआ क्या, कॉलम, कॉलम में मार्केट नेम आ गया। देखो ये सारी कॉलम है, मार्केट नेम है। तो अगर आपको अगर ऐसा चार्ट चाहिए तो आप ये चार्ट कर सकते हो। देखो यहाँ पे शॉर्टिंग भी कर सकते हो। तो कुछ लोगों को ऐसे चार्ट पसंद होते हैं जिसमें एक्स एक्सिस पे मार्केट है, वाई एक्सिस पे है कि चलो दिल्ली का जो रेवेन्यू है वो 520 मिलियन जैसा है, लेकिन मेरे को थोड़ा ट्रांसपोज चाहिए, तो आप ऐसा करो इस पे क्लिक कर दीजिए तो ये ट्रांसपोज हो गया, मतलब एक्स एक्सिस वाई पे आ गई, वाई एक्सिस अपनी एक्स पे आ गई। ठीक है, अब ये थोड़े छोटे दिख रहे हैं सेल, तो कंट्रोल शिफ्ट बी करके कमांड आता है। कंट्रोल शिफ्ट बी जब करोगे तो थोड़ा ये सेल को बड़ा कर देगा। यहाँ पे थोड़ा स्पेस भी एक्स्ट्रा दिख रहा है, तो आप माउस होवर कीजिए यहाँ पे, और जब भी ऐसा आइकॉन दिखे तो थोड़ा सा हल्का सा ऐसे यहाँ पे उसको ला दीजिए। अब ये जो मार्केट नेम है उसको मैं ज़रूरत नहीं है, तो मैं ऐसा करता हूँ हाइड लेबल फॉर रोज, तो वो हाइड हो गया। इसकी भी ज़रूरत नहीं है टाइटल को, तो मैं भी हाइड हाइड कर देता हूँ। अब ये जो सारे मार्केट नेम के जो सारे आ, वो है बार्स, उसका थोड़ा कलर चेंज करते हैं यार, थोड़ा मतलब ब्लू दिख रहा है तो थोड़ा चेंज कर देते हैं। तो इसके लिए आप बोलोगे फॉर्मेट, देखो फिल्टर बोलोगे ना तो आपको अगर कुछ और डेटा क्लीनिंग करना है तो कर सकते हो, लेकिन मेरे को इसका करना है फॉर्मेटिंग, नॉट फिल्टर भैया, फॉर्मेटिंग भाई साहब। अच्छा, अब फॉर्मेटिंग में देखते हैं कि करना क्या है। फॉर्मेटिंग में आ, तो फॉर्मेटिंग में एक्चुअली फॉर्मेटिंग नहीं करना है तो आप सीधे यहाँ पे कलर पे आ सकते हो, और कलर पे आके मैं थोड़ा ये चेंज कर देता हूँ। चलो कोई भी कलर आपको जो भी पसंद है वो कर दिया यहाँ पे, ठीक है। और अब हम करते हैं, हमें लेबल डिस्प्ले करना है कि यहाँ पे कितने मिलियन का। देखो यहाँ पे टूल टिप दिख रही है, लेकिन मेरे को लेबल अंदर चाहिए उसके अंदर। तो अब टूल टिप में जो ये चीज़ लिखी है वो आपको लेबल में बतानी है, तो आपको फिर से नॉर्मलाइज अमाउंट को ड्रैग एंड ड्रॉप करके यहाँ पे डाल दो। तो ये देखो यहाँ पे उसने लेबल दिखा दिया। अब वो जो लेबल है उसका फॉर्मेट हम यहाँ से कर सकते हो, यहाँ पे जाके फॉर्मेट कर दो। सबसे पहले तो आपको चाहिए मिलियन वगैरह में दिखाना है नंबर, तो सेम जो हमने पहले किया था कि हम मिलियंस कर देंगे, इसको इसको निकाल देंगे। तो ये देखो हो गया मिलियन। अब ये एंड में दिखा रहा है, तो ये दिल्ली का जो नंबर मेरे को दिख नहीं रहा, तो मैं इसको इस लेबल को बीच में कैसे लाऊं, तो उसके लिए आप लेबल पे क्लिक कीजिए, यहाँ पे आप मिडल में क्लिक कर दीजिए तो ये आ गया बीच में। अभी देखा, आप उसको शॉर्ट कर सकते हो यहाँ से, और एक बहुत बढ़िया सा अपना ग्राफ हो गया। आपको और कुछ फॉर्मेटिंग करना है, जैसे मार्केट का नेम है उसका फॉर्मेटिंग करना है, तो यहाँ पे क्लिक करके फॉर्मेट करो, और जैसे ये सारे जो लेबल है ना उसको आपको यहाँ पे जाके फॉर एग्जांपल यहाँ पे हम फॉर्मेटिंग में है अभी, तो आप यहाँ पे लेट्स सी, तो हमने क्या किया, आ, जो दिल्ली जो मार्केट का नाम है उसके हम फॉर्मेट में गए। फॉर्मेट में जाने के बाद हम फॉन्ट सिलेक्ट करेंगे, जैसे कलर, जैसे फॉर एग्जांपल देखो कलर मैंने चेंज किया तो चेंज हो गया ना, देखा आपने यहाँ पे कलर चेंज हो रहा है। आपको बोल्ड करना है, आपको फॉन्ट बड़े करने हैं, देखो ये बड़े हो गए फॉन्ट, तो वो सब आप इजीली यहाँ पे कर सकते हो। मैं ब्लैक ही रख रहा हूँ जस्ट फॉर सिंप्लिसिटी। तो आपको ये Tableau का ये आइडिया होना चाहिए कि जिस चीज़ को फॉर्मेट करना है वहाँ पे क्लिक करके आप फॉर्मेट कीजिए। जैसे लेबल को फॉर्मेट करना है तो यहाँ पे जाके फॉर्मेट कीजिए, नॉर्मलाइज अमाउंट को फॉर्मेट करना है तो यहाँ पे जाके फॉर्मेट कीजिए, ठीक है। अब सेम ही हमें वो sales quantity by market, so sales quantity by markets, जिसमें नॉर्मलाइज अमाउंट तो होती ही होती है, वो आएंगी हमारी रोज़ में, और जो sales quant actually normalise amount नहीं, ये ये तो क्वांटिटी की बात हुई ना, तो ये क्वांटिटी आएगी और मार्केट का नाम ये आएगा यहाँ पे। देखो ये हो क्या रहा है कि हम जब ये ड्रैग एंड ड्रॉप करते हैं तो हमने जो डेटा सोर्स में ये रिलेशनशिप एस्टेब्लिश किए थे ना, वो रिलेशनशिप के बेसिस पे ये सारा पूरा डैशबोर्ड ड्राइव होता है। तो इसीलिए ये रिलेशनशिप का सेटअप और इनिशियल जो डेटा क्लीनिंग है ना वो बहुत इंपॉर्टेंट होता है। अभी किसी को ऐसा ग्राफ चाहिए तो ऐसा, अदरवाइज इसको हम रोटेट कर देते हैं, ठीक है, शॉर्ट भी कर सकते हो। और यहाँ पे भी हम सेम चीज़ करेंगे, इस चीज़ को हाइड कर देंगे, आ, हमें ये वाला लेबल नहीं देखना है। Control shift B, control shift B as in Bob करोगे तो ये थोड़ा बड़ा हो जाएगा। इसको हम फॉर्मेट करके उसका कलर चेंज कर देते हैं। देखो मैंने फॉर्मेट किया, यहाँ पे कलर चलो ये डाल देते हैं, थोड़े फैंसी कलर यूज़ करते हैं। और ये आप कैंसिल कीजिए तो आपको ये डेटा सोर्स की पेन दिखेंगी। यहाँ पे लेबल में मेरे को चाहिए सेल्स क्वांटिटी, तो ये लेबल, लेबल है ना वहाँ पे ड्रॉप कीजिए तो आपको सेल्स की क्वांटिटी दिख, दिख गई। इसको लेबल को हम अलाइन कर देते हैं यहाँ पे जाके, तो अलाइन भी हो गया, ठीक है। और कलर करना है, ब्लैक कलर करते हैं।
ओके, यहाँ पे जाके फॉर्मेट करके आप वो सब कर सकते हो। देखो ये कलर चेंज हो गया है, वाइट, ब्लैक, मे बी ब्लैक और थोड़ा फॉन्ट ज़्यादा बड़ा। ठीक है, तो ये अपना हो गया सेल्स क्वांटिटी बाय मार्केट्स। एक मिनट, इसका यूनिट भी सेट कर देते हैं। यहाँ पे फॉर्मेट कीजिए और ये यूनिट है ना, उसको हम थाउजेंड में रखते हैं। ठीक है, और ये करेंसी तो है नहीं, तो चलो ये हो गया अपना सेल्स क्वांटिटी बाय मार्केट्स और रेवेन्यू बाय मार्केट हो गया, ये सेल्स क्वांटिटी बाय मार्केट हो। अब नेक्स्ट चीज़ है टॉप फाइव कस्टमर्स। तो मैं बोलूँगा कि भैया टॉप फाइव कस्टमर्स, और टॉप फाइव कस्टमर कैसे, तुम्हारे रेवेन्यू के हिसाब से तुम्हें कस्टमर डालने हैं, राइट। तो तुम्हारे जो कॉलम्स है उसमें तो अपनी नॉर्मलाइज अमाउंट आएंगी कि कौन से कस्टमर तुम्हें सबसे ज़्यादा बिजनेस दे रहे हैं। ऐसे top five customer sales director जो है एटलिक के हार्डवेयर को उसको देखने हैं। तो मैं कस्टमर का नाम यहाँ पे है, यहाँ पे डाल देता हूँ। देखा, तो हमें ये टॉप फाइव तो लिख गए, लेकिन हमें बहुत सारे ज़्यादा भी दिख रहे हैं, तो इसको थोड़ा फिल्टर करना पड़ेगा। तो कस्टमर नेम में जाके फिल्टर करो। देखो मैन्युअली फिल्टर कर सकते हो, लेकिन हमें मैन्युअली नहीं करना है। हमें कंडीशन है कि top top five, let's say five customer by normalise amount sum. तो मतलब पांच ऐसे कस्टमर आ जाएंगे जिनकी नॉर्मलाइज अमाउंट जो है हाँ, वो सबसे ज़्यादा है। अब यहाँ पे मैं इस लेबल को हाइड कर देता हूँ, कंट्रोल शिफ्ट बी आपको पता है करने से थोड़े सेल बड़े हो जाएंगे। और हमें जो लेबल में नॉर्मलाइज अमाउंट है वो ड्रैग एंड ड्रॉप लेबल में कर दीजिए, तो आपको ये लेबल दिख जाएगा यहाँ पे। और लेबल में ऑटोमेटिक में जाके सेंटर में कर दीजिए उसको, ठीक है। और आप यहाँ पे भी किसी लेबल पे भी राइट क्लिक करके उसको फॉर्मेट तो कर ही सकते हो। तो यहाँ पे मैं बोलूँगा, देखो ये करोगे ना तो ये पूरा का पूरा चेंज हो जाता है। मुझे चेंज करना है सिर्फ इस लेबल को, सिर्फ लेबल को चेंज करना है ना, तो आप यहाँ पे राइट, यहाँ पे क्लिक करके फॉर्मेट कर दीजिए। और इसमें आप ये वाला थोड़े फॉन्ट देखो, फॉन्ट बढ़ाएंगे, देखो फॉन्ट बढ़ रहा है यहाँ पे।
मैं दस फॉन्ट और वाइट कलर कर देता हूँ, ठीक है, और बोल्ड कर देता हूँ। तो अब ये मेरा top five customers by revenue भी ठीक दिखने लगा। नेक्स्ट आता है टॉप फाइव प्रोडक्ट। मेरे को जानना है कि भैया टॉप फाइव प्रोडक्ट कौन सी सबसे ज़्यादा बिकती है मार्केट के अंदर, राइट, और वो भी नॉर्मलाइज अमाउंट से ही होगा। और प्रोडक्ट, प्रोडक्ट कोड है, प्रोडक्ट का नाम नहीं है एक्चुअली, तो प्रोडक्ट कोड ही डाल देते हैं। और यहाँ पे भी वो टॉप फाइव वाला फंडा आएगा, तो आप प्रोडक्ट कोड में जाके फ़िल्टर कर दीजिए। फ़िल्टर में आप टॉप टॉप फाइव, अगर आपको top five product by sales quantity चाहिए तो आप सेल्स क्वांटिटी कर दीजिए यहाँ पे, तो आपको वो सेल्स क्वांटिटी मिल जाएगी। लेकिन मेरे को चाहिए नॉर्मलाइज अमाउंट से। कई लोग प्रॉफिट का भी यूज़ करते हैं, लॉस का भी यूज़ करते हैं, तो डिफरेंट यूज़ केसेस में डिफरेंट डिफरेंट कंडीशन का आप यूज़ कर सकते हो। यहाँ पे राइट क्लिक कर दीजिए, ये जो लेबल था ना उसको हाइड कर दिया, कंट्रोल शिफ्ट बी, ये थोड़ी अमाउंट बड़ी हो गई। मैं फिर से सेल्स अमाउंट जो है नॉर्मलाइज अमाउंट यहाँ पे लेबल पे जब करता हूँ ना तो दोस्तों देखो ये लेबल ऐसे दिखने लगता है यहाँ पे, और उसको बीच में लाने के लिए यहाँ पे जाके आप ये क्लिक कीजिए और इसको फिल्टर जब करते हो, नॉट फिल्टर एक्चुअली फॉर्मेट, तो आप उसका कलर बोल्ड, मैं बोल्ड कर देता हूँ उसको, उसके थोड़े फॉन्ट बढ़ा देता हूँ। आप कलर भी चेंज करते हो, देखा कलर दिख रहा है आपको, देखो बहुत सारे फॉर्मेटिंग के ऑप्शन है, बहुत ही सही टूल है ये, तो आप बहुत सारी चीज़ें कर सकते हो। तो अब ये हो गया टॉप फाइव प्रोडक्ट। अभी हम नई शीट क्रिएट करते हैं जिसमें ईयर जो है उसका वो टॉप में जो मेनू जो बटन है ना वो बनाएंगे। तो इसमें ईयर में हम ये करेंगे कि जो ईयर की जो सी वाई डेट है, हम्म, ये वाली, हम सी वाई डेट को डालेंगे आ, यहाँ पे कॉलम में। अब टेबल में होती है कॉलम्स और रोज, तो हम दो दो फील्ड होते हैं, लेकिन हमें तो सिर्फ एक ही फील्ड चाहिए, राइट। तो हमें अभी आ, पहले तो इसको हाइड कर देता हूँ और इसको फॉर्मेट करके थोड़े फॉन्ट वॉन्ट बना, मैंने बोला ना आंखें कमज़ोर है तो थोड़े फॉन्ट बनाना तो बनता है। चलो मैं ये कलर और ये बोल्ड, ओके, इसको भी कर देते हैं हाइड, और हम एक कैलकुलेटेड फील्ड क्रिएट करते हैं।
मैं आपको बता दूं कैलकुलेटेड फील्ड क्रिएट करने की ज़रूरत क्या है। तो यहाँ पे देखो, अगर आप फॉर्मेट के अंदर हो और आपको बाहर निकलना है तो कैंसिल कर दीजिए, तो वो डेटा वाले टैब पे आ जाएंगे। तो यहाँ से हम क्रिएट कैलकुलेटेड फील्ड, उसको हम बोलेंगे ब्लैंक, और इसका फॉर्मूला ही ये है। तो ये ब्लैंक फील्ड को आप रोज में डाल दीजिए ताकि ये जो A B C A B C दिख रहा है ना वो दिखे नहीं। एक मिनट, मैं इसको थोड़ा कुछ तो इश्यू हो रहा है, तो मैं एक्चुअली ब्लैंक को रोज में नहीं डालना है, ब्लैंक को एज ए लेबल डालना है। हाँ, ये है इसका फंडा। ओके, तो अब मैं इसको थोड़ा सा ऐसा छोटा बना देता हूँ। तो ये हो गया अपना ईयर। अब ईयर ने हम, ईयर में हमने, आप बोलेंगे ईयर, ये ईयर फील्ड क्यों नहीं यूज किया, सी वाई डेट क्यों किया? सी वाई डेट जो है ना वो हमारी कंप्लीट डेट है। देखो सी वाई डेट, तो इसका जब यूज करोगे तो आपको ड्रिल डाउन आप कर सकते हो, राइट। सी वाई डेट या तो फिर सी वाई डेट चलेंगे क्योंकि हम मंथली तक ब्रेक डाउन कर रहे हैं, हम इंडिविजुअल डेट में नहीं जा रहे, इसलिए मैंने सी वाई डेट यूज़ किया। आपको जनवरी फरवरी में डिफ्रेंशिएट करना है ना, तो, तो आप इस डेट सी वाई डेट की बेसिस पे कर सकते हो। देखो जनवरी फरवरी जो भी है, तो इसीलिए मैंने सी वाई डेट का यूज़ किया। आप है ना, वैसे देखो मैं आपको एक चीज़ दिखाता हूँ, यहाँ पे आप प्लस करोगे ना तो देखो क्वार्टर आ गए सारे, क्वार्टर में प्लस करोगे ना तो देखो सारे मंथ आ गए। तो ये, ये हो रहा है यहाँ पे ड्रिल डाउन, ठीक है। लेकिन चीज़ों को सिंपल रखने के लिए मैं एक दूसरा मंथ का भी क्रिएट कर देता हूँ, सेम चीज़ लेकिन मंथ पे, वो मंथ का हमें ड्रिल डाउन मिल जाएगा। तो इसके लिए सी वाई डेट को मैं डाल देता हूँ कॉलम्स में, और ब्लैंक फील्ड है उसको डाल देता हूँ टेक्स्ट में ताकि वो निकल जाए। इसको हाइड कर देते हैं वो टॉप वाला टाइटल, इसको भी हाइड कर देते हैं। आंखें तो मेरी कमज़ोर है ही है, तो इसको फॉर्मेट करके थोड़े बहुत तो बड़े फॉन्ट कर दे, अगर बहुत ज़्यादा नहीं तो थोड़ा मतलब हम्म इतना हो गया। अब देखो फिर से मैं फॉर्मेट जाऊँ, मेरे को मंथ्स चाहिए यहाँ पे, तो अब मंथ्स कैसे मिलेंगे? तो मैं यहाँ पे गया, अलाइनमेंट आ गया। अच्छा मंथ कैसे, मैं राइट क्लिक करता हूँ, फॉर्मेट करता हूँ, ओके।
अच्छा ये ईयर ही दिखा रहा है, मेरे को चाहिए मंथ। तो आप यहाँ पे क्लिक करोगे तो यहाँ पे मंथ सीधा आ जाएगा, मंथ देखा। और मंथ में भी यार मैं फॉर्मेट करके थोड़ा एब्रीविएशन चाहिए, ये जनवरी फरवरी देखो डॉट डॉट दिख रहा है, तो एब्रीविएशन करूँगा ना तो सीधा मंथ दिखेगा। ये दूसरी वाली लाइन जो है उसको मैं थोड़ी ऐसे नज़दीक कर देता हूँ। ओके, तो ये हो गया अपना मंथ का मेनू बटन। अब अब लास्ट रहा हमारा revenue by year. So revenue by year, इसमें हम एक लाइन चार्ट बनाएंगे जिसमें दिखेगा कि रेवेन्यू ईयर ओवर ईयर कैसे ड्रॉप होता है वगैरह वगैरह। ओके, तो हम सबसे पहले नॉर्मलाइज अमाउंट जो है उसको डाल देते हैं यहाँ पे रोज में, और कॉलम्स में डाल देते हैं month C Y date. So month C Y date को करने के लिए मैंने कर दिया सी वाई डेट। यहाँ पे यहाँ पे देखो 2017 बहुत छोटा सा ग्राफ है, इसलिए मैं ये क्लिक करके मैं मंथ कर दूंगा ताकि थोड़ा प्रॉपर ग्राफ दिखे। ओके, और मैं ये करता हूँ कि इस वाले पॉइंट पे मेरे को चाहिए रेवेन्यू दिखने हैं, तो नॉर्मलाइज अमाउंट को यहाँ पे लेबल कर दूंगा ना तो ये दिखने जाएंगे, देखा। और अगेन सेम फॉर्मेट में जाके उसको करेंसी कस्टम करके मिलियंस में कर दो, इसको निकाल दो, तो सारे मिलियंस में अपने आ गए रेवेन्यू। ये वाले को हाइड कर दो, ठीक है, इसको भी हाइड कर दो, इसकी भी ज़रूरत नहीं है। इसको आप निकाल दोगे ना टाइटल तो निकल जाएगा, देखा। दूसरी चीज़ मैं ये करूँगा, देखो ये मैं कैंसिल करके नॉर्मलाइज अमाउंट को सिर्फ इस पे कलर पे डाल देता हूँ, तो इससे क्या होगा, देखो आपको एक शेड मिल रहा है अभी कलर पे, तो आप जैसे नीचे जा रहे हो ना, ये थोड़ा सा यहाँ पे डार्क है, यहाँ पे थोड़ा कम डार्क है। ओके, और यहाँ पे राइट हैंड साइड में सारे आप प्लॉट एक्सेस कर सकते हो, आपको डिफरेंट टाइप के प्लॉट चाहिए तो। ओके, तो मैं अब इस कलर को चेंज करना है हमें, तो इसके लिए हम क्या करेंगे, जस्ट अ सेकंड। अच्छा वो वाला हमारा कहाँ गया, ओ कुछ चीज़ें चली गई, तो नॉर्मलाइज अमाउंट को लेबल में डाल दिया तो लेबल यहाँ पे आ गया। नॉर्मलाइज अमाउंट को फिर से कलर में डाल दिया तो कलर का भी शेडिंग हो रहा है। थोड़ा कलर चेंज कर देते हैं ताकि आपको क्लियरली दिखे। ओके, एडिट कलर्स, ऑटोमेटिक की जगह है रेड, मे बी रेड।
या तो फिर ऑरेंज। चलो गोल्ड ऑरेंज मेरा फेवरेट कलर है तो वही सिलेक्ट करें। देखा आप, जैसे नंबर चेंज होता है उस हिसाब से ये कम डार्क या ज़्यादा डार्क होगा। और यहाँ पे जनवरी फरवरी दिख रहा है तो उसको मैं फॉर्मेट करके, मंथ तो है ही लेकिन फॉर्मेट करके एब्रीविएशन डाल देता हूँ। तो देखा जैन फेब एटसेट्रा हो गया। और उसको आपको थोड़ा बड़ा फॉन्ट करना है तो मैंने ट्वेल्व कर दिया, चलो कोई नहीं। और ये जो अमाउंट है उसके भी फॉन्ट ट्वेल्व कर देते हैं। अच्छा ये इसके फॉन्ट हो गए, मेरे को करना है इसका फॉन्ट। एक्सिस के फॉन्ट चेंज करने हैं अगर आप, तो ये देखो ये पेन के फॉन्ट है, ये एक्सिस के हैं। आप यहाँ पे राइट क्लिक करके फॉर्मेट भी कर सकते हो। और यहाँ पे मैं कर देता हूँ ट्वेल्व, तो देखो ये फॉन्ट बड़े हो गए। ओके, अभी तक ये सब ठीक लग रहा है। अब हम करेंगे अपना फाइनल डैशबोर्ड। तो इसके लिए ये दूसरा वाला आइकॉन दबाइए जहाँ पे ये डैशबोर्ड आ जाता है। अब इस डैशबोर्ड जो है उसके अंदर पहले तो इसका कैनवास छोटा है तो मैं इसको थोड़ा सा कैनवास बड़ा कर देता हूँ। लेट्स से इसको 900 कर देते हैं और इसको कर देते हैं मे बी ट्वेल्व हंड्रेड, या तो फिर देखो ऐसा करने से जो कैनवास है वो बड़ा हो जाता है। अब हम ड्रैग एंड ड्रॉप कर सकते हैं। देखो ये सारी शीट हमने बना दी, देखो यहाँ पे प्रीव्यू है, मतलब इंडिविजुअल आपके यूआई एलिमेंट बन गए। अब सिर्फ अरेंज करना है और कुछ नहीं। तो हम पहले ईयर को यहाँ पे डाल देते हैं। अब देखो यहाँ पे कुछ तो प्रॉब्लम हो रहा है, हमें है ना फ्लोटिंग करना है। ये टाइल करेगा ना तो थोड़ा दिक्कत होता है, हमें फ्लोटिंग करना है। तो फ्लोटिंग में एक मिनट, हाँ ये फ्लोटिंग हो गया। और फ्लोटिंग में सबसे पहले ईयर आ जाएगा ऊपर टॉप ईयर। अगर आप यहाँ पे डबल क्लिक करोगे तो मेन शीट अपडेट हो जाएगी। ओके, देखो मैंने ईयर का टाइटल निकाल दिया यहाँ पे, तो आप मेन शीट में जाकर देखोगे ना यहाँ पे, यहाँ पे भी निकल जाता है। तो सेम चीज़ डैशबोर्ड में से भी एडिट हो सकती है, कहने का पॉइंट ये है। तो ईयर मैं ऊपर रख देता हूँ, उसके नीचे रख देता हूँ मंथ्स। देखो अब मेरे को ये मंथ नहीं चाहिए तो मैं मंथ में जाऊंगा, आइदर मंथ में जाके मैं एडिट कर सकता हूँ उसके, उसका हाइड अभी है वो लेबल, इसलिए वो दिख नहीं रहा। देखो एनीवेज मैं इस चीज़ से यहाँ पे डबल क्लिक कीजिए, आप इसको निकाल दीजिए, हो गया भाई, बहुत सिंपल है।
ओके, तो मैंने ईयर के नीचे रख दिए मंथ्स। अब मंथ्स के नीचे रेवेन्यू में रखता हूँ। तो सबसे पहले मैं यहाँ पे रखूँगा रेवेन्यू। डबल क्लिक करिए, इसको निकाल दीजिए, टाइटल की ज़रूरत नहीं क्योंकि मेरे को पता है भाई टोटल रेवेन्यू है ये। इसको यहाँ पे रख दीजिए आप। देखो अब एक मिनट, ये क्या हो रहा है, ठीक है। देखो अभी आपका डैशबोर्ड ऐसा दिख रहा है। अब मेरे को ये करना है कि जब मैं 2018 क्लिक करूँ तो 2018 का रेवेन्यू होना चाहिए। तो इसके लिए आप ये जो विजेट होता है, विजेट यहाँ से मूव होता है, यहाँ पे ये फिल्टर कर दीजिए तो क्या होगा, वो उसको फिल्टर करेगा। देखो 2019, 2020, आप देखो अभी रेवेन्यू चेंज हो रहा है, देखा। और 2020 में इतने मंथ में रेवेन्यू, 2020 मई का करना है तो अगेन इसको क्लिक करके यहाँ पे यूज एज अ फिल्टर, ये इंपॉर्टेंट है, ये नहीं करोगे तो फिल्टर नहीं करेगा। तो देखो ये मई का दिख रहा है, जून का दिख रहा है, अप्रैल। आप है ना SQL क्वेरी रन करके ये सब वेरीफाई कर सकते हो। सेम अपना SQL टेबल था ना, यहाँ पे वही क्वेरी रन करके आप वो कंफर्म कर सकते हो कि देखो यहाँ पे था कि inner join date under where date is year is equal to this. तो मेरे को जानना है कि भैया 2020 का रेवेन्यू कितना है, 142 मिलियन। ओके 2020 142 आ गया। ओके 2017 का कितना है, 93। तो देखो यहाँ पे 2017 का कर देता हूँ, 2017 93 मिलियन आ गया। तो सेम ही चीज़ Tableau दिखा रहा है, लेकिन SQL में आपको क्वेरी रन करनी पड़ती है, यहाँ पे इजीली बटन क्लिक करने से वो कर देता है। तो यूज़र एंड यूज़र के लिए बहुत सही रहता है। अब हम टोटल जो सेल्स हो, सेल्स क्वांटिटी को भी सिमिलर वे में यू नो यहाँ पे रख देते हैं। इसको निकालो, ओके करो। अब चलो फटाफट थोड़ी जल्दी करके बना देते हैं। आई नो ये लंबा सेशन चला आज, लेकिन ये बहुत इंपॉर्टेंट सेशन था। अब हम टॉप, हम जो ये रेवेन्यू बाय मार्केट्स है ना, इसको यहाँ पे रख देते हैं। हाँ, ये रेवेन्यू बाय मार्केट ऐसा लिखने की ज़रूरत नहीं है, ओके कर दो और इसको ऐसा मैं रख देता हूँ। और सेल्स क्वांटिटी जो है बाय मार्केट उसको यहाँ पे डाल देता हूँ।
इसमें ऐसा करते हैं, इसको रखते हैं, शायद टाइटल से थोड़ी हेल्प मिल जाए। तो मैं इसको, ये अपना हो गया, और इसको अलाइन करना है तो ऑफ कोर्स आप मिडल में अलाइन कर दो यार, और फॉन्ट थोड़े छोटे कर देता हूँ। देखो सेल्स क्वांटिटी होगी यहाँ पे, यहाँ पे देखो वाइट स्पेस है, तो इसके लिए सेल्स क्वांटिटी बाय मार्केट में मैं जाऊँगा, यहाँ पे ये क्लिक करके ऐसा कर दूंगा ना तो वो वाइट स्पेस थोड़ा निकल जाएगा। यहाँ पे जो चेंज करते हैं वो रिफ्लेक्ट हो जाता है यहाँ वहाँ पे अल्टीमेट डैशबोर्ड में। ओके, आई होप आपने नोटिस किया होगा ये। और दिल्ली सीआर जो है अपना सेल्स रेवेन्यू बाय मार्केट, इसमें हम टाइटल डाल सकते हैं। टाइटल है whatever revenue by markets, 12 number bold. Okay, जब करते हो ये चेंज नहीं होता, दूसरा ये वाला भी चेंज हो जाता है। देखा, ये रेवेन्यू बाय मार्केट आ गया। सो, चलो इतना तो अपना हो गया, और इसको थोड़ा अलाइन करते हैं यार, थोड़ा मतलब खूबसूरत भी दिखना चाहिए। आपके बड़े बड़े साहब अगर देख रहे हैं देख रहे हैं तो उनको लगना लगना चाहिए ना कि लड़के ने अच्छा काम किया है। और राइट, अब हम जो हमारा चार्ट है कहाँ गया, अच्छा ये वाला चार्ट, इसको डाल देते हैं यहाँ पे। ये वाला स्केल है ना, इसको निकाल दो, इसकी ज़रूरत नहीं है। रेवेन्यू बाय ईयर इसका ज़रूरत नहीं है अभी मेरे को, टाइटल की यहाँ पे तो ज़रूरत नहीं लगती है क्योंकि अपरेंट है, पता चल जाता है। तो ये वाला चार्ट अपना यहाँ पे आ गया, बहुत सब बढ़िया सा। और टॉप फाइव प्रोडक्ट और कस्टमर को यहाँ पे डाल देते हैं। देखो टॉप फाइव कस्टमर अपने यहाँ पे आ गए और टॉप फाइव प्रोडक्ट आ गई यहाँ पे। तो ये अपना डैशबोर्ड कंप्लीट हो गया। अब सब में मैं क्या करूँगा, फिल्टर, देखो ये सब विजेट में जाके ये फिल्टर क्लिक कर दीजिए ताकि वो रेवेन्यू वगैरह फिल्टर हो जाए अपने हिसाब से, इसके हिसाब से सब में फिल्टर है। तो इसका मतलब क्या है कि जब मैं दिल्ली पे क्लिक करता हूं तो सारे विजेट दिल्ली का मार्केट के हिसाब से वो रिफ्लेक्ट। तो अभी ये रेवेन्यू ट्रेंड दिख रहा है, ये सिर्फ दिल्ली का है। मैं फिर से क्लिक करूंगा तो ये ओवरऑल रेवेन्यू ट्रेंड दिखाएगा। देखा ये नंबर्स चेंज हो रहा है, I hope you can see it.
आप जब 2020 करते हो तो सिर्फ 2020 का ट्रेंड दिखाएगा। अन फिर से क्लिक करते हो तो वो डिफरेंट डिफरेंट ईयर का ट्रेंड दिखाएगा। यहाँ पे एक थोड़ी सी प्रॉब्लम है, ये सिर्फ जनवरी फरवरी वगैरह दिखा रहा है। मैं प्लस करता हूँ, अच्छा ये सिर्फ जनवरी फरवरी, मेरे को पूरा ईयर का चाहिए तो मैं रेवेन्यू बाय ईयर में जाता हूँ और इसको कर देता हूँ ईयर। तो देखो ये बाय ईयर अभी दिखा रहा है, ओके। अब मैं जब प्लस करता हूँ तो बाय क्वार्टर दिखाता है और क्वार्टर को प्लस करता हूँ तो बाय मंथ दिखाता है। मेरे को क्वार्टर का नहीं चाहिए तो मैं क्वार्टर को यहाँ से निकाल देता हूँ। तो अब क्या हो गया, 2017 का ग्राफ आ गया, 18, 19 एटसेट्रा ग्राफ आ गया। मैं लेबल को थोड़ा सा छोटा कर देता हूँ, फॉर्मेट में जाके ये जो लेबल है, आ, लेबल को, अच्छा ये वाला लेबल है राइट, तो इसको फॉर्मेट में मैं जाता हूँ और उसको हम छोटा कर देते। तो यहाँ पे जाके फॉर्मेट में क्लिक करके आप 12 की वजह से लेट्स से 9 या तो फिर आई थिंक 9 कर देते हैं। क्या हो गया भाई, हाँ कलर चेंज हो गया था तो मैं उसको कर देता हूँ मे बी 9। तो देखो अभी डैशबोर्ड में वो मंथ के हिसाब से उसका पूरा रेवेन्यू का चार्ट का ब्रेकडाउन या तो फिर ईयर के हिसाब से आ गया। अगर अगर 2020 में क्लिक करोगे तो सिर्फ 2020 का वो ट्रेंड दिखाएगा, 2019 का ट्रेंड दिखाएगा, ऐसा हो जाएगा राइट। तो इंडिविजुअल ईयर का देखना है तो देख ही सकते हो, लेकिन अगर ऐसा देखोगे तो वो पूरे ईयर का वो ब्रेकडाउन दिखाएगा। अब ये चार्ट का यूज़ करके सेल्स डायरेक्टर या तो फिर बड़े मैनेजर्स है, वो देखा आपको ये फ़ायदा दिख रहा है कि उनको अब इंडिविजुअली लोगों को कॉल करने की ज़रूरत नहीं है। Quantity, sales quantity, total revenue जो भी नंबर देखना है इसमें देख सकते हैं। ये अपनी एक वेब एप्लीकेशन जैसा हो गया, लेकिन ये वेब एप्लीकेशन के लिए आपको प्रोग्रामर की ज़रूरत नहीं है, डेटा एनालिस्ट आपके लिए बना सकता है। इसको लोग Tableau ऑनलाइन पे पब्लिश करते हैं ताकि जो सेल्स डायरेक्टर है उसको Tableau में जाने की ज़रूरत नहीं है। उसके लिए तो एक H T M L web page आ जाएगा, वहाँ पे वो क्लिक करेगा, सब कुछ कस्टमाइज हो जाएगा। उसको कुछ नया चार्ट चाहिए तो वो डेटा एनालिस्ट को बोलेगा कि भैया मेरे को ये भी चाहिए, तो डेटा एनालिस्ट फटाफट बना के यहाँ पे कर देगा पुश और वो Tableau ऑनलाइन पे पब्लिक कर देगा। तो ये करने से लोगों को बहुत ही क्विक एनालिटिक्स के रिजल्ट मिल जाते हैं। तो आप तो डैशबोर्ड में तो हम बस अभी इतना ही बनाने वाले हैं।
तो ये हो गया आपको। आई होप आपको ये ट्यूटोरियल पसंद आया होगा, और अगर आया है तो आप प्लीज़ इसको थम्स अप कीजिए और लाइक भी कीजिए। डेटा मास्टर्स जो डेटा एनालिस्ट है उन लोगों ने ये डैशबोर्ड बना दिया। अब जब सेल्स डायरेक्टर भाविन पटेल जो एटलिक हार्डवेयर के सेल्स डायरेक्टर है उनको ये यूज़ करना है तो वो Tableau इंस्टॉल नहीं करेंगे अपने कंप्यूटर पे। उनको तो एक इजी एक्सेस चाहिए जहाँ पे वो वेब पेज में जाके ये एक्सेस कर सके। इसलिए हमें इस डैशबोर्ड को पब्लिश करना पड़ेगा वेब पे। अब वेब से पब्लिक, आ, पब्लिश करने से पहले अगर क्विकली अगर आपको पावर पॉइंट में एक्सपोर्ट करना है तो वो भी कर सकते हो। देखो export as PowerPoint, okay, so this view. तो जब हम दिस व्यू करके मैंने है ना ऐसा करता हूँ डेस्कटॉप में सेल्स इनसाइट मैंने ये एक्सपोर्ट कर दिया, राइट। तो अब मैं डेस्कटॉप में देखो मैं, मैं पावर पॉइंट ओपन कर रहा हूँ तो देखा ये डैशबोर्ड पूरा ऐसे एक्सपोर्ट हो गया। तो अगर सेल्स डायरेक्टर किसी को प्रेजेंटेशन दे रहा है तो वो क्विकली इसको एक्सपोर्ट करके ये चार्ट जनरेट कर सकते हैं, राइट। या तो फिर डेटा एनालिस्ट को बोलेगा कि भैया मेरे को ईयर 2020 का दिल्ली रीजन का मेरे को तुम एक प्रेजेंटेशन के लिए चार्ट दो, तो वो क्या करेगा डेटा एनालिस्ट यहाँ पे जाएगा दिल्ली और 2020, ठीक है, और इसको फाइल में जाके एक्सपोर्ट कर दो, तो ये सिर्फ यही स्क्रीन को वो एक्सपोर्ट कर देगा। हमें अब इसको ऑनलाइन पब्लिश करना है, तो इसके लिए फाइल में जाके सर्वर में जाके जब बोलते हैं कि पब्लिश वर्कबुक, तो देखो मैं बताता हूँ क्या होता है। देखो ये क्लिक करो पब्लिश वर्कबुक, और यहाँ पे मैं एक्चुअली ऑनलाइन कनेक्टेड हूँ अपने Tableau से, तो मैं निकल जाता हूँ। ऐसा करता हूँ मैं साइन आउट हो जाता हूँ ताकि आपको मैं दिखा सकूँ कि कैसे होता है। So server publish workbook, actually यहाँ पे है ना मैंने क्रेडेंशियल ले लिया है, लेकिन आपको है ना Tableau ऑनलाइन के लिए आपको एक अकाउंट क्रिएट करना पड़ेगा। तो आप है ना Tableau ऑनलाइन इस पे जाओ और फ्री ट्रायल जो है इसमें ट्राई Tableau फॉर फ्री, तो आपको, आपको ऑनलाइन में लॉगिन करना पड़ेगा। आपने वो Tableau डेस्कटॉप तो डाउनलोड कर दिया, लेकिन Tableau ऑनलाइन में आपको अकाउंट क्रिएट करना पड़ेगा और वो आप यहाँ से कर सकते हो साइन अप में जाके, ठीक है। तो मैंने अकाउंट ऑलरेडी क्रिएट कर दिया है, मेरे पास है। तो जब पब्लिश करने जाओगे तो वो क्रेडेंशियल मांगेगा, यूज़र नेम पासवर्ड, मैंने तो ऑलरेडी दे दिया है तो वो है ही ऑलरेडी, राइट। तो वो करने के बाद आप ये करोगे कि सेल्स इनसाइट फेज वन, ऑलरेडी मैंने ये पब्लिश कर दिया इसलिए ये दिख रहा है, लेकिन मैं ऐसा है तो कुछ और नाम देता हूँ, ठीक है। आप लोग बोलोगे कि ये किसकी सेल्स फॉर एटलिक हार्डवेयर, और टैग वैग देने हैं तो, या तो फिर शीट्स कितनी पब्लिश करनी है आपको, सब पब्लिश करना है या सिर्फ एडिट। तो मैं ऐसा करता हूँ, मैं सबको पब्लिश कर देता हूँ, चलो पब्लिश। तो अब ये क्या कर रहा है, मेरे डेस्कटॉप पे से ये पूरा डैशबोर्ड, और ना कि सिर्फ डैशबोर्ड, पूरा डेटा, सब डेटा, सब कुछ वो ऑनलाइन पुश कर रहा है। ताकि देखो ये ऑनलाइन पुश किया, ठीक है। मेरे को यहाँ पे लॉगिन ईमेल पासवर्ड अगेन आपको वो करना पड़ेगा, मैं लॉगिन हूँ इसलिए वो ईमेल पासवर्ड का पूछा नहीं उसने। और मैं जब कैंसिल करता हूँ तो देखो सारी शीट्स उसने अपलोड कर दी। अब मेरे को इसमें इंटरेस्ट है तो मैं जब यहाँ पे क्लिक करूँगा तो मेरा इंटरेक्टिव डैशबोर्ड यहाँ पे ऑलरेडी आ गया। देखो ये यूआरएल में, वेबसाइट में, और ये बिल्कुल इसके पास सब डेटा है, सब वर्क करता है। यू नो ट्वेंटी ट्वेंटी का देखना है, ट्वेंटी ट्वेंटी दिखती है। देखो एक वेबसाइट एप्लीकेशन जैसा हो गया। अगर आपको डेटाबेस में रिफ्रेश करना है तो रिफ्रेश कर सकते हो आप इंडिविजुअल शीट को। आप यहाँ पे देखते हैं एडिट कर सकते हो कि नहीं। अच्छा, ये Tableau ऑनलाइन मेरे पास है तो यहाँ पे Tableau ऑनलाइन में मैं एडिट कर सकता हूँ, अभी मेरा ट्रायल वर्जन है आ, इसलिए। बट अदरवाइज जो स्टेक होल्डर होते हैं उनको सिर्फ व्यूइंग का एक्सेस होता है। ओके, ये एक्सेस की बात है और कुछ नहीं। और यहाँ पे आप डाउनलोड कर सकते हो full screen, device layout. Device layout में आप मोबाइल फ़ोन में अगर एज एन ऐप रखना चाहते हो तो आप इसको यहाँ पे वो डिवाइस लेआउट में जाके चेंज कर सकते हो। तो as an app, mobile app भी आप इसको एक्सपोर्ट कर सकते हो। ठीक है, तो आपको समझ में आ गया है कि स्टेक होल्डर्स होते हैं जो सिर्फ इसको व्यूइंग के लिए एक्सेस करते हैं, वो ऑनलाइन जाके इस यूआरएल में एक्सेस कर सकते हैं पूरे डैशबोर्ड को। उनको डेस्कटॉप में जाके इंस्टॉल करने की ज़रूरत नहीं है Tableau सॉफ्टवेयर को। अब हम नेक्स्ट वीडियो में ऐसा करेंगे कि you know usually life में होता है क्या है कि ये डैशबोर्ड एक बार मैनेजर्स को दे दिया, मैनेजर ने यूज़ करना चालू किया, उसके बाद वो फीडबैक देते हैं कि नहीं मेरे को ये चाहिए वो चाहिए। तो हम नेक्स्ट वीडियो में हम फीडबैक कवर करेंगे। मैंने सेल्स इनसाइट का पावर बीआई का प्रोजेक्ट किया था, तो मैंने यूट्यूब के व्यूअर्स के पास से ही बहुत सारी कमेंट फीडबैक मंगवाया था। तो हम उस फीडबैक को देखेंगे और उस फीडबैक के हिसाब से फेज टू मतलब वर्जन टू बनाएंगे। तो रियल लाइफ में यही होता है कि आप मैनेजर्स को देते हो, मैनेजर्स फीडबैक देता है, बाद में आप फेज टू नया डैशबोर्ड बनाते हो। तो हम एक सेकंड डैशबोर्ड बनाएंगे जिसमें कुछ और इंटरेस्टिंग चीज़ें होगी।
लास्ट वीडियो में हमने रेवेन्यू एनालिसिस का एक dashboard बनाया था और वो dashboard जो डेटा एनालिस्ट की टीम है वो जो सेल्स डायरेक्टर है उसको देगी हाथ में। सेल्स डायरेक्टर उसको यूज़ करना चालू करेगा और उसके बाद में वो फीडबैक देगा कि मेरे को ये चीज़ चाहिए, ये चीज़ रिमूव करनी है, इसको अपडेट करना है। तो उस फीडबैक के बेसिस पे हम आज एक नया dashboard बनाएंगे जिसमें मेन प्रॉफिट एनालिसिस करेंगे। तो वो dashboard कुछ ऐसा दिखेगा जिसमें पूरा प्रॉफिट का एनालिसिस होगा और बहुत ही इंटरेस्टिंग सेशन होगा ये। इसको बोलेंगे हम फेज टू। फेज वन में हमने बेसिक dashboard बनाया, उसके बाद में मैंने स्टेक होल्डर का फीडबैक लेने के लिए जब मैंने पावर बीआई की सीरीज़ की थी तो आप लो, सब लोगों के पास मैंने फीडबैक मांगा था। तो मैंने क्या किया, यूट्यूब के जो व्यूअर है उन, उनको बोला कि आप मेरे को फीडबैक दो। तो बहुत सारे व्यूअर्स ने अच्छा फीडबैक दिया था उस टाइम पे, आई थिंक एक, एक साल पहले। और उस फीडबैक के बेसिस पे मैंने उसको अज्यूम किया कि ये फीडबैक सेल्स डायरेक्टर ने दिया है और उसके बेसिस पे आ, हम आज एक नया dashboard बनाने जा रहे हैं। तो हम चालू करेंगे, स्टेप बाय स्टेप फीडबैक लेंगे और एक नया कंप्लीट dashboard बनाएंगे। तो शुरू करते हैं। सबसे पहला फीडबैक इस dashboard पे आया था हिमांशु का, जिसने बहुत अच्छा पॉइंट रेज किया कि हमने कंटेक्चुअल फिल्टर का यहाँ पे यूज़ नहीं किया। तो उससे प्रॉब्लम क्या होती है, जब आप देखिए मैं टॉप फाइव कस्टमर्स देख रहा हूँ, मेरे को दिल्ली, दिल्ली के टॉप फाइव कस्टमर देखना है। मैं जब क्लिक करता हूँ मेरे को टॉप तीन ही दिखते हैं। ऐसा क्यों? क्योंकि जो ऑलरेडी पांच कस्टमर थे उसके ऊपर दिल्ली का ये फिल्टर अप्लाई हो रहा है। तो इसको रिजॉल्व करने का तरीका है कंटेक्चुअल फिल्टर। तो इसके लिए टॉप फाइव कस्टमर में जाओ और आपके ये जो है ना, आप बोलो add to context, add to context, add to context, ये सबको आपने ऐड टू कंटेक्स्ट किया, लेकिन कस्टमर के नाम को ऐड टू कंटेक्स्ट नहीं किया। तो उससे क्या होगा कि आप जब dashboard में जाओगे तो देखो अभी पांच कस्टमर दिख रहे हैं, आप दिल्ली पे क्लिक करोगे तो भी पांच दिखेंगे। तो दिल्ली में टॉप पांच कस्टमर ये है। यही कंटेक्चुअल फिल्टर का यूज़ आप प्रोडक्ट वगैरह के लिए कर सकते हो और सेम बिहेवियर अचीव कर सकते हो। ठीक है, तो ये फीडबैक था। अब मैंने ये शीट जो है आ, बाकी के फीडबैक की, उसमें विजय आनंद ने बोला था कि सेल्स डिक्लाइन हो रहा है, लेकिन अभी सेल्स इंक्रीज करने के लिए क्या सजेशन है। तो जगन इन्फो ने बोला था कि बहुत सारा रीज़न हो सकता है, product quality, promotion advertising, product attraction, packaging, कौन से एरिया में क्या प्रॉब्लम हो रही है, टीम बराबर काम कर रही है कि नहीं, तो बहुत सारे रीज़न होते हैं। तो I agree with Jagan info.
जब जैसे ये मैं सेल्स डायरेक्टर हूँ, मैं देख रहा हूँ, मैं देख रहा हूँ कि दिल्ली का जो रीजन है जिसमें मंथली रेवेन्यू एक टाइम पे 23 मिलियन थे, अभी 6.9 मिलियन हो गए। तो मैं सीधे ही दिल्ली के मैनेजर को फ़ोन लगाऊंगा, रीजनल मैनेजर को बोलूँगा कि भाई क्या हो रहा है, तो वो इन्वेस्टिगेशन करेगा, उसकी अपनी दूसरी सिस्टम में से एम्प्लॉय के आ, जो परफॉर्मेंस के नंबर दिखाएगा, मे बी एम्प्लॉयज अच्छा काम नहीं कर रहे, या तो फिर मे बी कंपटीशन बढ़ गई है। तो ये इन डेप्थ एनालिसिस होगा और उसके बेसिस पे हम रीज़न जानेंगे कि प्रॉब्लम कहाँ हो रही है। लेकिन एटलीस्ट ये डैशबोर्ड से हमें पता चलता है कौन से रीजन में प्रॉब्लम है, कौन से कस्टमर के साथ प्रॉब्लम है, एटसेट्रा। तमिल कुमार ने बोला था कि अगर प्रोडक्ट कॉस्ट और मार्जिन इसमें इंक्लूड करें तो अच्छा है, क्योंकि ये जो अपना डैशबोर्ड है उसमें सिर्फ रेवेन्यू की बात की है। हमने बोला दिल्ली में रेवेन्यू ज़्यादा है, ये प्रोडक्ट में रेवेन्यू ज़्यादा है, लेकिन हमने प्रॉफिट की बात तो की ही नहीं, क्योंकि प्रॉफिट मेन चीज़, प्रॉफिट लॉस, राइट। ऐसा हो सकता है कि दिल्ली में बहुत ज़्यादा रेवेन्यू हो लेकिन प्रॉफिट मार्जिन काफ़ी कम हो। तो उसके बेसिस पे हमने जो हमारा ट्रांजैक्शंस का टेबल है उसमें हमने तीन नई कॉलम डाल दी है। एक तो कॉस्ट प्राइस, तो देखो ये ये मैंने एक सौ दो रुपये में ये चीज़ बेची, ये एक ट्रांजैक्शन है, ओके। तो मैंने एक तो पहले कॉस्ट प्राइस डाल दी कि कॉस्ट प्राइस इसकी है सिक्सटी टू रुपीज़ और प्रॉफिट मार्जिन, अब ये कॉलम का नाम थोड़ा मैंने गलत दे दिया है लेकिन ठीक है, आप इस ये प्रॉफिट है बेसिकली। तो एक सौ दो रुपये के आइटम पे कॉस्ट अगर सिक्सटी टू है तो थर्टी नाइन रुपीज़ प्रॉफिट होगा, राइट। इन दोनों को ऐड करो तो ये आ जाएगा, ओके। और ये परसेंटेज, ये है एक्चुअली प्रॉफिट मार्जिन। तो ये कॉलम है आपका प्रॉफिट और ये कॉलम है आपका प्रॉफिट मार्जिन, ठीक है। तो मार्जिन क्या होता है बेसिकली, देखो मैं दिखाता हूँ। सेल्स की अमाउंट है सिक्सटी फाइव, कॉस्ट है थर्टी नाइन, ठीक है। तो देखो मैं, ये सिंपल मैथ है दोस्तों, इसमें कोई रॉकेट साइंस नहीं है। देखो सिक्सटी फाइव सेल्स की कॉस्ट है, मतलब थर्टी नाइन रुपीज में आपको चीज पड़ी, आपने कस्टमर को थमा दी सिक्सटी फाइव में, तो आपको प्रॉफिट हुआ छब्बीस रुपए का। देखो छब्बीस रुपये आ गए यहाँ पे। और प्रॉफिट मार, मा, मार्जिन जो है परसेंटेज है वो पॉइंट फोर, मतलब उसका मतलब क्या हुआ, तो उसका मतलब ये कि जो तुम्हारा प्रॉफिट है, कितना है प्रॉफिट, छब्बीस रुपये, और उसका प्रॉफिट मार्जिन कैलकुलेट करना है तो छब्बीस इंटू हंड्रेड इतने हुए, डिवाइड बाय जो तुम्हारा सेल्स का अमाउंट है सिक्सटी फाइव, तो हो गया फोर्टी परसेंट। तो फोर्टी परसेंट को एक नंबर में रिप्रेजेंट करना है तो पॉइंट फोर होता है, ठीक है। तो ये सिंपल मैथ है। मैंने कॉलम के नाम थोड़े कंफ्यूजिंग रखे हैं, लेकिन आप इसको समझिए ये प्रॉफिट है, ये प्रॉफिट मार्जिन है। मेरे को ये डम चेंज करने में बहुत टाइम लगेगा, इसलिए मैंने कॉलम के नाम चेंज नहीं किए। अदरवाइज ये है प्रॉफिट और ये है profit margin in percentage, okay.
और इसका यूज करके हम एक नया dashboard बनाएंगे जो दिखेगा ऐसा, जिसमें हम प्रॉफिट मार्जिन बताएंगे। देखो पर सेगमेंट प्रॉफिट मार्जिन परसेंटेज क्या है। हम आ, ऐसा एक टेबल भी बताएंगे जिसमें पर कस्टमर प्रॉफिट मार्जिन क्या है, प्रॉफिट ट्रेंड क्या है, ये सारे रेवेन्यूज है और रेवेन्यू के हिसाब से कितना परसेंटेज प्रॉफिट ट्रेंड है अपना, ये सब दिखाएंगे। ठीक है, तो ये कमेंट जो है, कहाँ गई अपनी कमेंट, एक मिनट, ये नहीं, हाँ ये कमेंट हम अभी एड्रेस करेंगे। तीर्थ ने बोला है कि मेरे को ब्रेकडाउन ऑफ सेल्स ब्रिक और मोर्टार वर्सेस ई कॉमर्स का ब्रेकडाउन चाहिए, जो हमने ये नए dashboard में आज करेंगे। ऐसा पाई चार्ट बनाएंगे जिसमें परसेंटेज ब्रेकडाउन ई कॉमर्स वाले कस्टमर और ब्रिक एंड मोर्टार कस्टमर का करेंगे। Top five customer with highest number orders, तो ये ये चीज़ है ना, ये बहुत ही सिंपल है। Top five customers with highest number order, तो आपका जो dashboard है यहाँ पे जाके ये जो top five customers with revenue है ना, तो रेवेन्यू को आप सेल्स क्वांटिटी में करना है तो बहुत ही ईजी है। टॉप फाइव कस्टमर में यहाँ पे जाके आप ये नॉर्मलाइज अमाउंट को निकाल के अगर आप sales quantity drag and drop कर दोगे ना, हो जाएगा। तो वो बहुत ही सिंपल चेंज है। और कौन कौन से जोन में हमें मैनेजर्स को हायर या फायर करना है, तो जोन का भी आप एनालिसिस कर सकते हो। कोई जोन का अगर आपको बार चार्ट क्रिएट करना है तो मैं दिखाऊंगा आपको, वो बहुत ही सिंपल है। जोन का वैसे करना है ना तो देखो, जैसे ये रेवेन्यू बाय मार्केट्स मैंने करा ना, देखो रेवेन्यू बाय मार्केट्स है, ठीक है, ये मार्केट्स नेम से करा था। अब सेम चीज़ अगर आप जोन से कर दोगे, देखो मैं यहाँ पे जोन कर दूंगा और मैं इसको निकालूंगा तो ये जोन हो जाएगा। देख लिया आपने। तो जोन का करना भी बहुत ही ईजी है। तो मैं फाइनल dashboard में अगर आपको दोनों ऐसे करने हैं तो कर सकते हो आप, हाँ, लेकिन मैं फाइनल में जोन को नहीं रख रहा हूँ, आपकी मर्जी है, आपको डालना है तो डाल दो। जगन इन्फो ने भी बहुत अच्छा फीडबैक दिया था कि भैया ये सेल्स डिक्लाइन हो रहा है तो कुछ की परफॉर्मेंस इंडिकेटर जिसको बोलते हैं केपीआई, वो हम सब इसमें रखेंगे तो बहुत बेनिफिट होगा, जिसमें revenue by zone, sales quantity by zone, बहुत सारे अलग अलग मैट्रिक्स आप इसमें कर सकते हो। तो आप ये ये स्क्रीन इसको पॉज करके रीड कीजिए, बहुत ही अच्छे इनपुट दिए हैं जगन इन्फो ने। तो ये सब एनालिसिस आप कर सकते हो, ठीक है। अब हम अपने dashboard में जाएंगे और dashboard में जाके स्टेप बाय स्टेप प्रॉफिट का जो है dashboard वो बनाना चालू करेंगे। ओके, तो हमने सोफार ये बना दिया। अब यहाँ पे क्लिक करके एक नया dashboard बनाता हूँ। इस dashboard को मैं बोलता हूँ dashboard रेवेन्यू।
और इस डैशबोर्ड को बोलता हूँ प्रॉफिट एनालिसिस, ठीक है। और मैं बाय डिफ़ॉल्ट साइज़ इसकी थोड़ी बड़ी कर देता हूँ, कैनवा इसकी साइज़ 1600 और इसको बोलते हैं 900, ताकि थोड़ा ज़्यादा जगह मिल जाए हमें। और अब हम फाइनल हमें बनाना ये है, देखो हमें ये बनाना है जिसमें सबसे पहली चीज़ तो आएगी प्रॉफिट, प्रॉफिट का लेबल कि कितना प्रॉफिट है यहाँ पे, ठीक है। तो मैं इसको साइड में कर देता हूँ और हम स्टेप बाय स्टेप बनाते हैं। तो ये क्लिक करने से आपको एक शीट नई क्रिएट हो जाएंगी, इसमें बोलेंगे प्रॉफिट, ठीक है। इसको मैं हाइड कर देता हूँ और जो प्रॉफिट की कॉलम है और टोटल जो मार्जिन है प्रॉफिट मार्जिन, ये मैंने बोला ना ये ये प्रॉफिट ही है, तो इसको आप ड्रैग एंड ड्रॉप करके टेक्स्ट में डाल दो तो ये आ जाएगा आपका टोटल जो प्रॉफिट है। और इसको हम थोड़े फॉन्ट बड़े कर देते हैं, बोल्ड कर देते हैं और कलर ग्रीन कर देते हैं, ठीक है। तो देखो ये हो गया। अब यहाँ पे बोलेंगे प्रॉफिट और ये करने से वो सेंटर में अलाइन हो जाता है। अब ये जो नंबर है उसको मिलियन में हमें करना है, तो फॉर्मेट में जाके आप ऑफ कोर्स बेशक नंबर को ऐसे मिलियन कर दो, तो देखो प्रॉफिट आ गया मिलियन में, ठीक है। अब दूसरा चीज़ ये करेंगे, हमें पर मार्केट प्रॉफिट मार्जिन क्या कैलकुलेट करना है। ओके, तो पर मार्केट प्रॉफिट मार्जिन का मतलब होता है कि जैसे यहाँ पे अपने डैशबोर्ड में ये सारे रीजन है, मेरे को जानना है कि दिल्ली में 519 मिलियन का मेरा सेल हुआ, लेकिन प्रॉफिट कितना हुआ। 519 मिलियन में से प्रॉफिट लेट्स से होता है 51 million, so that is 10%। Okay, so I want to see 10% कि कितना परसेंटेज मैं 100 रुपए के आइटम एक, एक रीजन में बेचता हूँ और 10 रुपए का प्रॉफिट होता है तो 10% हुआ उसका, राइट। अगर मैं 50 रुपए के आइटम है टोटल मेरे को कॉस्ट पड़ा है, 50 का बिजनेस किया और उसमें से मेरे को प्रॉफिट हुआ लेट्स से 2.5 रुपीस का, तो वो होगा फाइव परसेंट प्रॉफिट। तो मेरे को ऐसे परसेंटेज देखना है कि कौन से मार्केट में सबसे ज़्यादा मेरे को प्रॉफिट मार्जिन मिल रहा है, ठीक है। और वो देखने के लिए आपको आ, सो मेरा एंड गोल है, देखो मेरा एंड गोल है कुछ ऐसा बनाना जिसमें मेरे को फाइनल परसेंटेज मार्जिन दिखे। जैसे भुवनेश्वर में टेन परसेंट मार्जिन है तो बहुत बड़ा मार्जिन है, दिल्ली में पॉइंट फिफ्टी नाइन है, ठीक है। तो ये बनाने के लिए मैं ऐसा करता हूँ कि जो रेवेन्यू बाय मार्केट वाला है ना उसको डुप्लीकेट कर देता हूँ। तो रेवेन्यू बाय मार्केट को राइट क्लिक करके डुप्लीकेट कर दीजिए और इसमें मैं बोलूँगा प्रॉफिट मार्जिन बाय मार्केट्स, ठीक है। और ऑफ कोर्स ये इसको तो मैं निकाल देता हूँ और ये जो सेल्स अमाउंट है ना उसको भी निकाल दूंगा, क्योंकि सेल्स अमाउंट की बजाय मेरे को रखना पड़ेगा टोटल जो प्रॉफिट मार्जिन है। मैं ये सारे फिल्टर अभी का निकाल, ये फिल्टर कुछ नहीं है, जो हमने डैशबोर्ड में डाले थे ना वही फिल्टर है, तो मैं उसको एक बार एक करके निकाल देता हूँ। अब यहाँ पे ओवरऑल देखा जाए तो अपने डेटाबेस में कॉलम है प्रॉफिट मार्जिन परसेंटेज की, ठीक है। तो अगर मैं वो यूज़ करूँ, क्योंकि ये परसेंटेज ही है, तो चलेगा कि नहीं, तो देख लेते हैं पहले। तो ये है प्रॉफिट मार्जिन परसेंटेज। देखो मैं प्रॉफिट मार्जिन को ला लूँगा ना यहाँ पे, यहाँ पे तो पर रीजन में अगेन ये कंफ्यूजिंग कॉलम है, I am sorry about that, इसका नाम थोड़ा चेंज कर देते हैं। ये प्रॉफिट मार्जिन नहीं है, एक्चुअली प्रॉफिट है। तो दिल्ली में कितना प्रॉफिट हुआ, चलो 11 मिलियन का, इसमें 4 मिलियन का, लेकिन मेरे को कितना परसेंटेज मार्जिन है वो मेरे को देखना है, तो ये वाली नहीं चलेगी। तो मैं परसेंट ये मार्जिन को रख देता हूँ यहाँ पे और इसको निकाल देता हूँ, ठीक है। तो इसने देखो क्या किया कि सम कर दिया, तो अगर सम की बजाय मैं एवरेज कर दूं तो चलेगा कि नहीं चलेगा, देखते हैं। देखो एवरेज किया तो दिल्ली का भुवनेश्वर का फर्क है, हम भुवनेश्वर का एनालिसिस करते हैं। चलो भुवनेश्वर का आया पॉइंट जीरो जीरो सेवन, मतलब कि seven point, point zero zero seven मतलब पॉइंट सेवन परसेंट। लेकिन क्या ये करना ठीक होगा, क्योंकि हमने सारे जो परसेंटेज है उसको मिला के उसकी एवरेज कर दी, तो अब ये चलेगा कि नहीं चलेगा? ये नहीं चलेगा। तो मैं आपको एग्जांपल देता हूँ। देखो मेरे पास एक एक्सेल फाइल है, कोई एक सेल्स की अमाउंट है, दो सौ रुपये की आइटम मैंने बीस में बेची, तो उसमें प्रॉफिट हुआ, प्रॉफिट मार्जिन हुआ सॉरी टेन परसेंट, बीस, बीस प्रॉफिट हुआ तो बीस डिवाइड बीस into hundred divide by twenty, तो ये टेन परसेंट प्रॉफिट हुआ। पाँच सौ रुपये की आइटम मैंने पाँच सौ दस में बेची, दस रुपये का प्रॉफिट हुआ, तो उसका परसेंटेज हुआ दो। अगर मैं इसकी एवरेज निकाल दूं तो दस और दो कितने होते, बारह, बारह की एवरेज दो नंबर है तो दो की एवरेज बारह की दो की एवरेज क्या होगी, सिक्स। तो ये सिक्स परसेंट क्या होगा प्रॉफिट मार्जिन टोटल सेल्स का? नहीं। देखो टोटल सेल्स कितना है, पाँच सौ और दो सौ सात सौ, प्रॉफिट है दस तो तीस, तो इसका परसेंटेज मैंने निकाला तीस into hundred divide by this, तो कितना आया फोर पॉइंट टू।
सिक्स परसेंट नहीं आया, देखा। तो इसीलिए इस कॉल, ये कॉलम हमारे लिए बहुत यूजफुल नहीं है। तो हमें क्या करना पड़ेगा, हमें एक नया फील्ड क्रिएट करना पड़ेगा। तो आप यहाँ पे जाके आप बोलो क्रिएट कैलकुलेटेड फील्ड और वो बोले गए प्रॉफिट परसेंटेज। प्रॉफिट परसेंटेज मतलब actually profit margin in percentage. तो प्रॉफिट मार्जिन इन परसेंटेज क्या होता है कि आपका जो प्रॉफिट है टोटल, और हमारा प्रॉफिट है प्रॉफिट मार्जिन, जो कॉलम का नाम थोड़ा गड़बड़ है, इंटू हंड्रेड, ठीक है, divide by sum of, divide by sum of all the normalise amount. अब यहाँ पे एरर आ रही है क्योंकि एक्चुअली मैं एक चीज करना भूल गया, sum of profit margin divide by sum of normalise amount, ठीक है, इंटू हंड्रेड। ओके, अब ये निकाल देते हैं और ये कैलकुलेट फील्ड को यहाँ पे डाल देते हैं। अच्छा, तो ये देखो दो परसेंट तीन परसेंट भुवनेश्वर का हो गया थ्री पॉइंट नाइन परसेंट। भुवनेश्वर का हम ट्वेंटी ट्वेंटी का देख लेते हैं। तो ट्वेंटी ट्वेंटी का अगर देखना है ना तो ऐसा करते हैं, ये प्रॉफिट एनालिसिस जो है ना उसमें हम प्रॉफिट मार्जिन इसको डाल देते हैं। फ्लोटिंग पे क्लिक करना पड़ेगा आपको और ये सब कंट्रोल पहले डाल देते हैं। चलो हम ये नया डैशबोर्ड अभी बनाना चालू कर दिया है, तो पहले आ जाएगा ईयर, ऐसा थोड़ा बीच में एडजस्टमेंट करके डाल दो, मंथ आ जाएगा। और एज ए फिल्टर यूज़ करना है तो ये फिल्टर का बटन दबाना पड़ेगा आपको, ठीक है। और आ गया हमारा, ऐसा करते हैं कि रेवेन्यू बाय मार्केट भी डाल देते हैं क्योंकि प्रॉफिट एनालिसिस में ये चीज़ हमें काम में तो आएगी, और रेवेन्यू भी डाल देते हैं। चलो कोई बात नहीं यार, क्या फ़र्क पड़ता है। इसको ये टाइटल की ज़रूरत नहीं, इसको निकाल दो और डालते हैं प्रॉफिट मार्जिन बाय मार्केट।
राइट। इसका टाइटल है profit margin by market, profit margin by markets. Bangalore का है ना, बहुत हॉरिबल है, देखो माइनस ट्वेंटी परसेंट। अब हम सिर्फ ट्वेंटी ट्वेंटी का एनालिसिस करते हैं। तो ट्वेंटी ट्वेंटी के एनालिसिस में देखो भुवनेश्वर का प्रॉफिट मार्जिन सबसे ज़्यादा आया टेन परसेंट। अब ये ten point forty eight percent कैसे आया ये हम थोड़ा वेरीफाई कर देते हैं। तो अपने SQL में जाएंगे और SQL में कुछ हम क्वेरीज लिखेंगे। तो देखो भुवनेश्वर का जो कोड है वो है मार्क जीरो फिफ्टीन, ठीक है। तो भुवने भुवनेश्वर का ट्वेंटी ट्वेंटी में रेवेन्यू कितना था ये डालते हैं। तो इसकी क्वेरी ये है कि भैया ट्वेंटी ट्वेंटी का रेवेन्यू और मार्क जीरो फिफ्टीन, ठीक है, और कंट्रोल एंटर करोगे तो आ जाएगा ये। ओके, तो मैं ऐसा करता हूँ, ये एक्सेल फाइल में ये नंबर डाल देता हूँ, कॉपी फील्ड, ठीक है। अब ये हुआ क्या, ये हुआ आपका प्रॉफिट। मैं ऐसा करता हूँ, नई शीट खोल देता हूँ और इसमें लिख देता हूँ प्रॉफिट। भुवनेश्वर का प्रॉफिट है इतना और उसका रेवेन्यू कितना है। वेल, एक्चुअली ये सेल्स अमाउंट है। अच्छा, तो ये हो गया रेवेन्यू, रेवेन्यू और उसका सेल्स अमाउंट के लिए सेम ही आपको क्वेरी रन करनी है, सिर्फ इसमें लिखना है प्रॉफिट, आपका प्रॉफिट कितना है। तो आप रन करोगे तो आएगा one six nine three five, one six nine three five. अब हम कैलकुलेट करते हैं, तो इसको हंड्रेड से मल्टीप्लाई करो और डिवाइड करो रेवेन्यू से, तो आएगा ten point forty eight percent. देखा, ten point forty eight percent. तो ये वेरीफाई कर दिया कि ये ठीक चल रहा है। अब यहाँ पे लेबल उस पर रखना है, तो आपको पता ही है कि प्रॉफिट मार्जिन को ऐसे लेबल में रख दो तो यहाँ पे ये बता देगा। और अगर आप फॉर्मेट में जाके बोलोगे कि भैया ये परसेंटेज है।
अच्छा परसेंटेज हो ना तो हम्म एक्चुअली यू नो व्हाट, हमें क्या करना चाहिए, हमें ये जो प्रॉफिट मार्जिन है ना उस फील्ड को एक्चुअली हम हंड्रेड से मल्टीप्लाई नहीं करना चाहिए। अगर जैसे फिफ्टी परसेंट है तो उसको पॉइंट फाइव रहने दो, ठीक है। और हम फॉर्मेटिंग के अंदर ये जो उसका फॉर्मेटिंग जो करते हैं ना फॉर्मेट, इसके अंदर हम उसको परसेंटेज बना देंगे। तो देखो हो गया परसेंटेज। और लेबल को अगर आपको बोल्ड करना है, थोड़ा फॉन्ट वन बढ़ाना है तो मतलब बढ़ा, बढ़ा सकते हो आप, ऐसा कुछ है नहीं। देखो अभी थोड़ा ठीक लग रहा है, ओके। तो ये एक अच्छा डैशबोर्ड हमारा ये बन गया। ये रेवेन्यू बाय मार्केट्स को भी थोड़ा बढ़िया बना देते हैं। इसका जो लेबल है ना, ये वाले लेबल को थोड़ा ग्यारह बोल्ड अप्लाई, ताकि दोनों बढ़िया लगे। अब ये करने से आपको एक चीज़ पता चलती है कि ट्वेंटी ट्वेंटी में भले ना दिल्ली ने बहुत ज़्यादा रेवेन्यू दिए हो, लेकिन भुवनेश्वर में सबसे ज़्यादा मार्जिन रहा है। तो आप एज ए सेल्स डायरेक्टर ऐसा कर सकते हो कि भुवनेश्वर में भैया धंधा बढ़ाओ, क्योंकि उसमें प्रॉफिट ज़्यादा मिलता है। सौ रुपये के आइटम बेचते हैं तो दस रुपये का प्रॉफिट होता है, वर्सेस दिल्ली में जब मैं सौ रुपये के आइटम बेचता हूँ तो मेरे को फिफ्टी नाइन पैसे, एक रुपये का भी प्रॉफिट नहीं होता, तो मार्जिन कम है। तो देखा आपको ऑलरेडी ये सब इंसाइट लेने से आपको बहुत अच्छा आइडिया आता है अपने बिजनेस में कहाँ भी ज़्यादा फोकस करना है। तो आप जो टॉप थ्री मार्केट है जहाँ पे प्रॉफिट मार्जिन अच्छा है, मे बी आप वहाँ पे फोकस करो, हैदराबाद, चेन्नई में और भुवनेश्वर में सबसे ज़्यादा वहाँ पे आपको कट मिलता है, ठीक है। ओके, अब नेक्स्ट चीज़ ये करते हैं। अब नेक्स्ट चीज़ में प्रॉफिट ट्रेंड का एक चार्ट बना देते हैं। तो इसके लिए अगेन प्लस करो और यहाँ पे मेरे को एक नॉर्मलाइज अमाउंट जो है वो रो में डाल देता हूँ और कॉलम्स में अपना सी वाई डेट डाल देता हूँ। और यहाँ पे देखो आप प्लस कर सकते हो ऐसे क्वार्टरली वगैरह। आपको ये चार्ट नहीं कंटिन्यूस रखना है ना तो कंटिन्यूस भी कर सकते हो। तो ये करने से कंटिन्यूस होगा, ये करने से आपको वो ऐसे सेक्शन में देगा, ठीक है। तो अप टू यू आपको क्या करना है। आप ये प्लस करोगे तो मंथ वाइज मंथ भी देगा, ठीक है। तो हम चलो यही कर देते हैं मंथ वाइज मंथ। और मंथ वाइज मंथ जो है उसमें हम जो फॉर्मेट करते हैं, ठीक है, तो आप क्लिक करके अगर फॉर्मेट करोगे तो यहाँ पे आ जाएगा कि आपको किस टाइप के स्टैंडर्ड शॉर्ट डेट या तो फिर आपको कस्टम भी कर सकते हो, कुछ भी। मैं चलो ऑटोमेटिक ही रखता हूँ, जो भी है वो ठीक है। नाउ मेरे को ये जो नॉर्मलाइज अमाउंट चल रही है ना, उसको मेरे को बार चार्ट में डालना है, ठीक है। तो बार चार्ट में लाने के लिए क्या करेंगे, तो मैंने यहाँ पे बार चार्ट में ला, ला दिया। एक्चुअली मैंने क्या किया मैं दिखाता हूँ आपको। ऐसा था, राइट। इसको मैंने ऐसे चार्ट में कन्वर्ट करके यहाँ पे कॉलम को रो, रो को कॉलम में कर दिया, तो ये आ गया। मैं ऐसे क्वार्टरली कर देता हूँ अभी, ओके। और इसको बोलते थे हाइड। तो मेरे रेवेन्यू आ गए सारे। अब रेवेन्यू के इसी एक्सिस पे मैं पहले ये हाइड करता, इसी एक्सिस पे मेरे को प्रॉफिट परसेंटेज जो मार्जिन है उसको as a line chart plot करवाना है। तो मैं प्रॉफिट परसेंटेज जो है ना इसको ड्रैग एंड ड्रॉप करके यहाँ ले आता हूँ। तो बाय डिफॉल्ट वो बार चार्ट बोलेगा। आप बोलोगे कि भैया यहाँ पे क्लिक करो और इसको लाइन चार्ट कर दो, ठीक है। और राइट क्लिक करके ड्यूअल एक्सिस करोगे ना तो वो एक ही एक्सिस पे उसको प्लॉट कर देगा, ओके। और राइट क्लिक करके इसको फॉर्मेट करके आप कलर में जाके आप देखो प्रॉफिट मार्जिन को ये कलर और नॉर्मलाइज अमाउंट को थोड़ा सा डिफरेंट कलर डाल देते हैं और प्रॉफिट मार्जिन को बोल देते हैं ग्रीन कलर, क्योंकि ग्रीन का मतलब होता है, होता है प्रॉफिट। तो ये हो गया अपना ये वाला चार्ट, ठीक है। अब इस पे लेबल भी डालने हैं आपको, ओके। तो लेबल भी डाल दो थोड़े। तो वो करने के लिए हमें क्या करना पड़ेगा, हाँ ये देखो प्रॉफिट का है, राइट। ये प्रॉफिट जो ग्रीन लाइन है ना वो है, तो उस पर लेबल लाने के लिए प्रॉफिट को फिर से लेबल पे कर दो तो आपको प्रॉफिट का आ गया। और यहाँ पे आप फॉर्मेट में जाके बोल दो परसेंटेज, तो परसेंटेज में हो गया। और जो यहाँ पे है अपना बार चार्ट, उस पे हम नॉर्मलाइज जो अमाउंट है उसको एज ए लेबल डाल देंगे तो बहुत बड़ी अमाउंट दिख जाएंगी। उस अमाउंट को हम फॉर्मेट कर देंगे। फॉर्मेट में नंबर में जाके नंबर में कस्टम बिलियन मिलियन व्हाटएवर, तो हो गया आपका मिलियन। और ये ठीक है, आई होप ये अभी तक मेक सेंस कर रहा है आपको। अब इस चार्ट को मैं अपने डैशबोर्ड में डाल देता हूँ। तो जो अपना ये एनालिसिस वाला डैशबोर्ड है ना, उसमें हम, अच्छा कहाँ गया sheet twelve, okay this is profit trend, profit trend, alright. और प्रॉफिट ट्रेंड को ड्रैग एंड ड्रॉप कर दो भाई, ड्रैग एंड ड्रॉप की ही लाइफ है अपनी का। ड्रैग एंड ड्रॉप करने से बहुत सारा काम इजी हो जाता है। अब ये प्रॉफिट ट्रेंड ऐसा लिखना नहीं है तो ठीक है यार, मतलब हमें पता है यार ये एक्सिस पे लिखा हुआ है। अगर आपको ये क्वार्टरली वाला निकालना है ना तो क्या कर सकते हो आप, एक्चुअली मैं मंथ का भी कर सकता हूँ, हाँ ऐसा मंथ का, और यहाँ पे इसको यूज एज ए फिल्टर कर दो, इसको निकाल दो यूज एज ए फिल्टर। अब ट्वेंटी ट्वेंटी का देखा, ट्वेंटी ट्वेंटी का पूरा मेरे पास सिनारियो आ गया, इसको निकाल दो, ये इसकी ज़रूरत नहीं है। तो ट्वेंटी ट्वेंटी में ओवर या मंथ टू मंथ देखो मेरा टोटल रेवेन्यू क्या है और हर एक मंथ में मेरा मार्जिन कितना है। तो मार्च में इतने का बिजनेस किया, मार्जिन इतना रहा, लेकिन अप्रैल में बिजनेस तो डिक्लाइन हुआ लेकिन मार्जिन बहुत डिक्लाइन हुआ। और अगर आप सेम चीज़ दिल्ली के ही एनालिसिस करो कि सिर्फ दिल्ली में क्या हुआ, तो हाँ मैंने ये फिल्टर कर दिया, तो देखो दिल्ली में कुछ ऐसा सिनेरियो रहा कि प्रॉफिट मार्जिन प्लस माइनस होता रहा। तो देखा, इससे आपको बहुत ही अच्छी बढ़िया वाली इंसाइट मिल जाएंगी। ठीक है, अब ये तो हो गया। अब नेक्स्ट चीज़ है, हमें पर कस्टमर कितना प्रॉफिट मार्जिन है ये भी देखना है। कुछ कुछ कस्टमर ऐसा है कि बहुत उसके पास मेहनत करनी पड़ती है लेकिन कुछ अच्छा प्रॉफिट होता नहीं है, राइट। तो ये हमें देखना है। तो इसके लिए मैं है ना एक नई शीट बना देता हूँ कस्टमर टेबल की। कस्टमर टेबल, इसमें हम सिंपल चीज करेंगे कि जो कस्टमर का नाम है इसको यहाँ पे डाल देंगे, और ये जो लेबल है यहाँ पे हम डालेंगे कुछ कुछ चीजें जिसमें आएगा मेजर, राइट। तो मेजर में आएगा पहले तो नॉर्मलाइज अमाउंट, अब मेरे को टेबल चाहिए भाई, टेबल के लिए ये रहा टेबल, देखो ये ये क्लिक करने से वो टेबल आ जाएगा। दूसरा चाहिए प्रॉफिट मार्जिन, देखा प्रॉफिट मार्जिन। और तीसरा चाहिए प्रॉफिट। ये ये प्रॉफिट मार्जिन है ना, ये प्रॉफिट है बाय द वे, मैंने बोला ना नाम थोड़ा गलत है, तो हम मैं ऐसा कर दूंगा कि प्रॉफिट इसका नाम कर देता हूँ, इसका नाम करता हूँ रेवेन्यू, ठीक है। ये दो कॉलम हो गए आपको, आई होप ओके। और ये जो कैलकुलेटेड फील्ड है हमारा, वो है हमारा वो ये फिर से कर दो, हाँ वो चीज़ है, ओके। इसको थोड़ा यहाँ कर दो, वो चीज़ एक्चुअली में मार्जिन है, ठीक है। तो इसको मैं कर देता हूँ प्रॉफिट में। अब ज़ीरो क्यों दिखा रहा है, क्योंकि वो परसेंटेज है इसलिए ज़ीरो दिखा रहा है। तो मैं उसको फॉर्मेट करके परसेंटेज कर देता हूँ, तो देखो अभी परसेंटेज में दिख गया। तो हमारा ये कस्टमर टेबल हो गया, ठीक है। तो मैं इसकी कोई ज़रूरत नहीं है, अच्छा वाला कस्टमर का टेबल हो गया। अब कस्टमर टेबल को अपने फाइनल डैशबोर्ड पे ड्रॉप कर देते हैं, देखा। तो ये टेबल से हमें पता चलेगा कि कौन से कस्टमर में सबसे ज़्यादा मार्जिन है। तो अगर मैं शॉर्टिंग करूंगा ना, देखो तो लीडर जो कस्टमर है उसमें सबसे ज़्यादा मार्जिन है, मतलब उसके पीछे सबसे सबसे ज़्यादा मेरे को मुनाफा हो रहा है, you know. अब लास्ट चीज़ है, हमें ब्रिक एंड मॉर्टार का जो जो कस्टमर टाइप है उसका हमें पाई चार्ट बनाना है। तो पाई चार्ट कैसा होगा, देखो कस्टमर का जो टेबल है उसमें कस्टमर की टाइप होती है कि ब्रिक एंड मॉर्टार होती है और ई कॉमर्स, ओके। तो मुझे वो भी ब्रेकडाउन देखना है कि भैया वो ब्रेकडाउन क्या है ओवरऑल। तो वो ब्रेकडाउन देखने के लिए हम एक नई शीट बना देते हैं और उसको बोल देते हैं पाई चार्ट। हमारा पाई चार्ट है ये। और उस पाई चार्ट में आ, सबसे पहले तो होती है कस्टमर टाइप, तो एक कस्टमर टाइप डाल दो यहाँ पे, ठीक है। इसको मैं निकाल देता हूँ।
और जो यहाँ पे है, मतलब जो दूसरा डायमेंशन, उसमें हमें चाहिए तुम्हारा सेल्स का अमाउंट, नॉर्मलाइज अमाउंट की हमें ये ब्रेकडाउन चाहिए, हमें सिर्फ रेवेन्यू का ब्रेकडाउन चाहिए। आप प्रॉफिट मार्जिन का भी ब्रेकडाउन कर सकते हो, लेकिन मैं रेवेन्यू का करूँगा। तो देखो सिंपल तो मिल जाता है यहाँ पे, और मैंने है ना इसको पाई चार्ट में कन्वर्ट करते हैं। देखा पाई चार्ट हो गया, यहाँ पे क्लिक करते हैं ना तो पाई चार्ट हो गया। मैं उसको बोलूँगा एंटायर व्यू करने से पूरे व्यू में आ जाएगा। और साइज भी होती है, देखो साइज करते हैं ना तो साइज बड़ी छोटी होती है, तो मैं इसकी इतनी साइज देखता हूँ, ठीक है। अब यहाँ पे इनसाइट तो दिखा रहा है कि इतने हैं इसके रेवेन्यू, तो भैया मैं चलो पहले तो लेबल डाल देते हैं। तो लेबल में कस्टमर टाइप है वो लेबल में ड्रॉप कर दो, तो आपको ये लो लेबल दिख गए। और जो नॉर्मलाइज अमाउंट है उसको भी लेबल में डाल दो, तो आपको ये दिख के। लेकिन मेरे को परसेंटेज चाहिए, ये दोनों लेबल जो है मेरे को परसेंटेज में चाहिए। तो ये वाला लेबल है, ठीक है, तो उसमें आप क्विक टेबल कैलकुलेशन करके बोलेंगे कि परसेंटेज ऑफ टोटल, तो वो दिखा देगा कि परसेंटेज ऑफ टोटल क्या है। और इसको आप ड्रैग एंड ड्रॉप करके ऐसे पाई चार्ट में डाल सकते हो, ठीक है। और इसको लेबल को आपको बढ़ाना है तो यहाँ पे फॉर्मेट में जाके आई थिंक यही है इसका। लेट मी सी अगर मैं सही कर रहा हूँ कि नहीं। हाँ यही है, देखा, अप्लाई ओके। और जो आपका ये है फाइनल डैशबोर्ड, उसमें पाई चार्ट को ऐसे ड्रैग एंड ड्रॉप कर दो। और लास्ट चीज़ जो प्रॉफिट का समरी लेबल है वो हम यहाँ पे लगा देंगे। इसको निकाल दो, ओके कर दो।
यहाँ पे बीच में डाल दो इसको। देखो ये मस्त अब फीडबैक को लेके हमने फेज टू बना दिया है, रेडी है, it's ready to rock friends, good job. I hope आपने Tableau डाउनलोड किया है और मेरे साथ आप भी प्रैक्टिस कर रहे हो। ये बहुत ही अच्छा फेज टू का डैशबोर्ड बन गया। पहला डैशबोर्ड ये था जिसमें सिर्फ रेवेन्यू एनालिसिस था। दूसरा डैशबोर्ड ये बन गया जिसमें हमने प्रॉफिट एनालिसिस किया, मार्जिन का एनालिसिस किया। हमने पाया कि ट्वेंटी ट्वेंटी में दिल्ली में बहुत ज़्यादा रेवेन्यू थे, लेकिन प्रॉफिट मार्जिन में मे बी भुवनेश्वर, हैदराबाद और चेन्नई आ गए हैं। तो शायद उन तीनों रीजन पे फोकस करना इंपॉर्टेंट होगा, क्योंकि वहाँ पे सेल बढ़ाएंगे तो प्रॉफिट ओवरऑल वहाँ पे ज़्यादा आता है। उसी तरीके से मे बी ये लीडर और इलेक्ट्रिक स्क्वीपोक स्टोर्स जो दोनों कस्टमर है उनके प्रॉफिट मार्जिन ज़्यादा है, तो मे बी उन दोनों पे फोकस करने से ज़्यादा हमें फ़ायदा होगा। और ट्वेंटी ट्वेंटी में ओवरऑल प्रॉफिट मार्जिन का देखो, ये ट्रेंड एनालिसिस करके भी कुछ कुछ इंसाइट्स हमें पता चलती है। और हमें टोटल ओवरऑल ईयरली ट्रेंड देखे, राइट, जैसे दिल्ली का या तो फिर मुंबई का देख लेते हैं, ठीक है। यहाँ पे फिल्टर पर क्लिक करो तो मुंबई में ये वाला ट्रेंड है, ये सारे कस्टमर्स है उसके, और ये कस्टमर्स जो है, एक मिनट मैं कस्ट इसको सेलेक्ट कर देता हूँ। हाँ, तो दिल्ली में, मुंबई में ये देखो, ये पावर करके एक कस्टमर है जो सबसे ज़्यादा प्रॉफिट मार्जिन देता है। तो अगर मुंबई में सेल बढ़ाना है तो मे बी आप पावर पे ज़्यादा फोकस करो, ठीक है। तो ये सारी इंसाइट्स आपको ये वाले डैशबोर्ड से मिल जाएंगी। और ये दोनों डैशबोर्ड की जो फाइल है उसको टी डब्ल्यू बी फाइल की बोलते हैं, वो मैंने गिटहब पेज पे अपने अपलोड मैं करने वाला हूँ, ठीक है। देखो ये अभी आप गिटहब पे मेरे पेज पे जाओगे तो Tableau है, यहाँ पे ऑलरेडी ये, ये जो टी डब्ल्यू बी फाइल है उस फाइल में ये सारे डैशबोर्ड है, ये वाला और ये। तो आप वो फाइल को डाउनलोड कीजिए। आपको अपडेटेड SQL डंप डाउनलोड करना है तो मैं उसकी अपडेटेड SQL फाइल आपको दूंगा। मैंने अभी D B dump version two dot S Q L download upload कर दी है मेरे गिटहब पे। तो ये जो फाइल है उसको आप यहाँ पे सर्वर में जाके डेटा इंपोर्ट करके अपने जो सेल्स की स्कीमा है उसमें ही इंपोर्ट करना। देखो import from self content file में, तो आप वो इंपोर्ट कर दोगे तो उसके बाद में ही आपको ये वाली जो कॉलम्स है वो दिखेंगी। कौन सी वाली कॉलम्स?
आ, ये दोनों, ये तीन प्रॉफिट मार्जिन, प्रॉफिट मार्जिन, ये कॉस्ट प्राइस, ये तीन कॉलम ट्रांजैक्शन टेबल में तभी ही दिखेंगी जब आप ये फाइल को डाउनलोड करोगे। डाउनलोड करने के बाद सर्वर में जाके डेटा इंपोर्ट करोगे और उसको SQL फाइल को इंपोर्ट करके अपना डेटाबेस अपलोड करोगे। ओके, तो ये सारी इंस्ट्रक्शन है। ये गिटहब की पेज नीचे वीडियो डिस्क्रिप्शन में है। ये टी डब्ल्यू बी फाइल पे सारे डैशबोर्ड है, आप इसको डाउनलोड करेंगे सब कुछ दिख जाएगा। आई होप आपको ये सीरीज़ पसंद आई हो। ये सीरीज़ का अभी एंड हो रहा है, ये लास्ट वीडियो था। बहुत ही मज़ा आया मेरे को, ओवरऑल बहुत मज़ा आया ये सीरीज़ करने में। आप इस वीडियो को आपके फ्रेंड्स के साथ ज़रूर शेयर कीजिए, थम्स अप कीजिए, लाइक कीजिए। आ, ये सीरीज़ आपको बहुत सारा प्रोजेक्ट एक्सपोजर देती है Tableau के लिए, तो आप Tableau को डाउनलोड करके ज़रूर प्रैक्टिस कीजिए। Okay, thank you very much.